जय हिंद दोस्तों, मैं नवीन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब एकदम अच्छे हैं, एकदम बेहतरीन हैं। एक बार सारे प्यारे दोस्त बताएंगे आप सब कैसे हैं। एक मुस्कुराहट के साथ में सब लोगों के बारे में पता चलना चाहिए, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करूंगा एकदम बेहतरीन होंगे। अंशुल, साक्षी, सुमित, विधि कोहली, हर्ष, निंजा, अंशिका चौधरी, RWA, Neha Chaudhary, Madhu Shukla, Vaishali Verma, Sakshi Saini, सीमा, लड़कियां ही क्लास कर रही हैं क्या? विक्रम गुजर, आशु मलिक, मधु शुक्ला, नित्या, विवेक पांडे, हर्ष, तनु कुमारी, मनीषा खिचड़ी, बहुत स्वागत है। नहीं मनीषा खिचड़ी नहीं है, क्या नाम है? मनीष खिच्ची है, मनीष खिच्ची जी, बहुत शान, बहुत स्वागत है सारे प्यारे दोस्तों का प्रैक्टिस सेट नंबर इकतालीस में। और भाई साहब अब तक 40 प्रैक्टिस सेट मैं कर चुका हूँ, ठीक है, हम लोग मिलकर के कर चुके हैं और फाइनल सेट साथ में चार हो चुके हैं, ठीक है। अगले स्टेप की तरफ चलते हैं जो चलेगा हमारा इकतालीस से पचास और फिर फाइनल सेट फाइव होगा। बच्चे बहुत मेहनत आप लोग इसमें कर रहे हैं और ये फ्रूटफुल होगा, मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ ये बहुत फ्रूटफुल होगा। आज की क्लास को बहुत अच्छे से जानेंगे बच्चे, ठीक है, बहुत शानदार तरीके से। पांच क्वेश्चन नहीं होंगे क्योंकि कल खुद एक रिवीजन सेट था, एक फाइनल सेट था। बड़े ध्यान से प्रश्नों को पढ़ना है और जवाब देना है। प्रश्न संख्या एक है, शास्त्रीय ओडिसी नृत्य। ओडिसी एक शास्त्रीय नृत्य है, हाँ जी। निम्नलिखित में से सबसे पहले कौन सा स्टेप किया जाता है? कौन सा स्टेप है जो सबसे पहले किया जाता है? अभिनय पहले किया जाता है, बटू पहले, पल्लवी पहले या मंगलाचरण को पहले किया जाता है? तो क्या कहेंगे भैया? ऑप्शन डी मंगलाचरण सबसे पहले इसमें होता है। क्या बोलोगे? मंगलाचरण का मतलब क्या होता है? हाथ में फूल होते हैं, हाथ में फूल लेकर के नर्तकी आती है, जो डांसर है वो आती है और वो धरती माता को उन फूलों को पेश करती है। धरती माता को पेश करने के बाद में फिर अगले स्टेप शुरू होते हैं। मंगलाचरण जैसे ही हो जाएगा, दूसरे नंबर पर फिर बटू होता है, तीसरे पर पल्लवी होता है, चौथे पर अभिनय होता है और अंतिम होता है पांचवा। अंतिम चरण कौन सा होता है बच्चे? अंतिम चरण भाई साहब होता है हमारा त्रिखंड मंजूर। क्या बोलोगे? त्रिखंड। याद रखना, त्रिखंड मंजूर क्या होता है? ये अंतिम होता है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। तो पहला मंगलाचरण और अंतिम स्टेप कौन सा है ओडिसी का? त्रिखंड मंजूर है। अगर मैं आपसे ओडिसी की बात करता हूं बच्चे, शास्त्रीय नृत्य है, हाँ जी। कभी पूछे ये कैसी शैली का नृत्य है तो हम कहेंगे दक्षिण पूर्व शैली का है। किसका है? दक्षिण पूर्व शैली का है। और साथ में दक्षिण पूर्व शैली ना मिले तो विकल्प में आपको मगध शैली मिलेगा। किसका है? मगध शैली का ये डांस है, मगध शैली का। इसके बारे में जो उल्लेख मिलता है, उल्लेख हमको कहाँ कहाँ से पता चलता है? तो बच्चे ओडिसी ओडिशा का है। ओडिशा की दो गुफा मैंने आपको बता रखी है, जरा बताएं, कोई एक नाम बताओ।
तो आप कहेंगे भैया आपने हमको बताई थी खंडगिरी की गुफाएं और उदयगिरी की गुफाएं। कौन सी? खंडगिरी और उदयगिरी की गुफाओं में, उदयगिरी की जो गुफा है उसमें इनका उल्लेख मिलता है। अगर पुस्तक की बात करें किस पुस्तक में उल्लेख मिलता है, तो पुस्तक का नाम है अभिनय दर्पण। बहुत इंपॉर्टेंट मार्क करना, ओडिसी नृत्य के बारे में अभिनय दर्पण में जानकारी मिलती है या अभिनय दर्पण प्रकाश हम कहें। लेखक कौन है इस पुस्तक के, लिखा किसने है इस पुस्तक को? इसके लेखक हैं जदुनाथ सिन्हा। क्या बोलेंगे? जदुनाथ सिन्हा इस पुस्तक के लेखक हैं। कौन है? जदुनाथ सिन्हा इस पुस्तक के लेखक हैं। कभी पूछे ओडिसी नृत्य में कौन सी मुद्राएं होती हैं, कभी मुद्रा पूछे आपसे ओडिसी नृत्य की तो आप कहेंगे त्रिभंग और चौक होती हैं। कौन सी? त्रिभंग और चौक होती हैं। कभी पूछे कौन से भगवान जी के लिए होता है तो कौन से भगवान जी कहेंगे? आप कहेंगे भगवान जी पूछेगा आपका तो श्री कृष्ण आप कहेंगे। किन के लिए? भगवान श्री कृष्ण के लिए। या भगवान श्री कृष्ण नहीं देगा तो श्री जगन्नाथ पूछेगा। किनको प्रसन्न करने के लिए? श्री जगन्नाथ के लिए। श्री जगन्नाथ के लिए इसको परफॉर्म किया जाता है। मंदिर पूछे आपसे बच्चे की कौन से मंदिर में होता है तो ब्रह्मेश्वर मंदिर है उड़ीसा का। ब्रह्मेश्वर मंदिर उड़ीसा में इसको मतलब शिलालेखों पर, वहाँ के ब्रह्मेश्वर मंदिर के जो शिलालेख हैं उन पर दर्शाया भी गया है। क्या बोलेंगे? उन पर भाई साहब इसको दर्शाया भी गया है। अब मुझे आप बताएं कुछ कलाकारों के नाम, कौन-कौन से कलाकार इससे जुड़े हुए हैं। तो कलाकार हम क्या बोलेंगे जी? केलू चरण तो सब जानते हैं, केलू चरण महापात्र हैं जी। कौन है भाई साहब? केलू चरण महापात्रा। और इनकी पत्नी का नाम बताएं, इनकी पत्नी का ऐसे ही केलू चरण से नाम याद रख लेना है, पंकज चरण दास। पंकज चरण, तो चरण नाम के किसमें है ये? ओडिसी में है, पंकज चरण दास। पद्मश्री पाने वाली रंजना गौहर का संबंध किससे है? रंजना गौहर का संबंध किससे है? इनका भी संबंध भाई साहब किससे है? ओडिसी से है। कभी गलती नहीं करनी है। मैंने आपको बताया कौन सी गुफाओं से उल्लेख मिलेगा, तो हम कहेंगे उदयगिरी, खंडगिरी से। पुस्तक पूछे अभिनय दर्पण प्रकाश लिखी किसने? जदुनाथ सिन्हा ने। पांच स्टेप होते, पहला मंगलाचरण होगा, फिर आपका वटु होगा, वटु के बाद पल्लवी, फिर अभिनय, पांचवा होता है भाई साहब आपका कौन सा बताया मैंने? त्रिखंड मंजूर होता है। कलाकारों की बात करें, केलू चरण, आपका पंकज चरण और रंजना गौहर होंगे बच्चे। पुस्तक के लेखक कौन है? जदुनाथ सिन्हा है। किसके? अभिनय दर्पण प्रकाश में इसका वर्णन हमको मिलता है। एक और पुस्तक इसके बारे में बताती है, गीत गोविंदम। पूछे ओडिसी के छंद किससे लिए गए हैं? ओडिसी के, ओडिसी के जो छंद हैं ये किससे लिए गए हैं? तो गीत गोविंदम से लिए गए हैं। किससे? गीत गोविंदम पुस्तक से लिए गए हैं। ठीक है, किसने लिखी थी? जयदेव की जो गीत गोविंदम है, किसकी है? जयदेव की गीत गोविंदम से लिए गए हैं। ठीक है।
प्रश्न संख्या दो है, पहला आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप, जो पहला आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ वो किस वर्ष में आयोजित किया गया था, कौन से वर्ष में वो हुआ था? 2003, 2006, 2007 या 2009? क्या बोलोगे जी? 2007 में हुआ था। आयोजन कहाँ हुआ था पहले का, जरा बोले किस देश में आयोजन हुआ था? तो हमेशा कहना साउथ अफ्रीका। क्या बोलोगे? South Africa. अगर भाई साहब मैं आपसे फाइनल मैच पूछूं, फाइनल मैच कहाँ पर हुआ था, तो क्या बोलोगे? वांडर्स स्टेडियम में भाई साहब हुआ था पहले का, क्योंकि पहले का महत्वपूर्ण हो जाता फाइनल। वांडर्स स्टेडियम में जीता कौन? इंडिया। हारा कौन? पाकिस्तान, पांच विकेट से। कौन जीता था भाई साहब? पाकिस्तान जीता था। कौन जीता था? सॉरी पाकिस्तान नहीं, सॉरी कौन जीता था? भारत जीता था। हारा कौन था? हारा था आपका पाकिस्तान। कितने से जीता था भारत? क्या बोलोगे? पांच रन से भारत जीता था। अभी मैंने विकेट बोल दिया, पांच रन से जीता था। कितने से? पांच रन से जीता था। अभी हाल ही का बच्चे 2022 का बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या आप मुझे बता सकते हैं 2022 में विनर कौन था, कौन जीता था 2022 में? भैया जी इंग्लैंड जीता था। कौन जीता था? इंग्लैंड जीता था। हारा कौन था? हारा था आपका, यहाँ पांच विकेट का अंतर था, हारा था पाकिस्तान। क्या बोलोगे? हारा था जी पाकिस्तान। 2024 में मैंने कहा पहली बार होंगे, ये क्वेश्चन मैं आपको करा चुका था। 2024 में अगर हम बात करते हैं बच्चे, तो 2024 में अमेरिका में और आपका वेस्ट इंडीज में क्या होगा, इसका आयोजन होगा। वेस्ट इंडीज में क्या होगा, इसका आयोजन होगा। कभी गलती ना करें। अगर मैं बात करूं भारत कौन से टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के फाइनल में हार गया था, किस वर्ष भारत टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के फाइनल में हार गया था, तो याद रख लेना भारत बच्चे श्रीलंका से, भारत दो हज़ार चौदह चौदह फाइनल से बाहर हुआ। किससे? फाइनल से बाहर हुआ, बाहर हुआ। और कौन जीता था इसको? श्रीलंका जीता था। ऐसे मत बोला करो कभी भी कि भारत हारा, नहीं, दूसरे को बोल दो श्रीलंका जीता। याद रखेंगे मेरी बात को। हाँ जी, कौन जीता था? श्रीलंका जीता था। यानी कि कब चूक गया था भारत? 2014 में चूक गया था। लेकिन पूछूं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भारत में कब आयोजित हुए थे, इनका आयोजन भारत में किस वर्ष हुआ था, तो आयोजन की बात करें भाई साहब तो आयोजन 2016 में इंडिया में हुआ था। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का आयोजन इंडिया में कब हुआ था? 2016 में हुआ था। सबसे ज़्यादा बार टी ट्वेंटी को कौन सी टीम ने जीता है, क्या आप बता पाएंगे? तो कहना वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड दोनों दो दो बार जीत चुके हैं। सबसे ज़्यादा बार किसने जीता है? वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड दोनों के दोनों भाई साहब दो दो बार जीत चुके हैं। कितनी बार? दो दो बार ये जीत चुके हैं, कभी गलती नहीं करनी है। कौन कौन? वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड।
आगे आएंगे। निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी ने आत्मकथा अनडिस्प्यूटेड ट्रुथ, क्या बोलेंगे, अविवादित सत्य पुस्तक को लिखा है? क्या? अविवादित सत्य पुस्तक को लिखा है। और अविवादित लिख दी भैया जो सबसे ज़्यादा विवादित रहे हैं, सबसे ज़्यादा विवादित रहे हमेशा अपने कैरियर में भी, सामने वाले खिलाड़ी को घायल करने में भी, तीन तीन पत्नियां रख के छोड़ने में भी। तो क्या कहेंगे, कौन है जी? केविन पीटरसन है क्या, मैथ्यू हेडन है क्या, मोहम्मद अली मुक्केबाज है क्या? क्या बोलोगे भैया? माइक टाइसन है यूएसए के। इन्हीं की पुस्तक है बच्चे आयरन एम्बिशन। क्या बोलोगे? आयरन एम्बिशन बुक किसकी है? आयरन एम्बिशन बुक के राइटर कौन है? माइक टाइसन है, माइक टाइसन। केविन पीटरसन एक क्रिकेटर हैं बच्चे, इनकी बुक है क्रॉसिंग बाउंड्री। क्रॉसिंग बाउंड्री किसकी बुक है? क्या बोलोगे? क्रॉसिंग बाउंड्री किसकी बुक है आपका? ये केविन पीटरसन की। मैथ्यू हेडन ऑस्ट्रेलिया के थे बच्चे, इनकी कौन सी बुक है? स्टैंडिंग माई ग्राउंड। क्या बोलोगे? स्टैंडिंग माई ग्राउंड किस क्रिकेटर की बुक है? तो क्या बोलेंगे आपका? मैथ्यू हेडन की। सचिन तेंदुलकर जी की कौन सी पुस्तक मैंने बता रखी है? Playing it my way. आप मुझे सुरेश रैना की बुक का नाम लिख के बताओ। सुरेश रावणा कौन, सुरेश रैना ने कौन सी पुस्तक लिखी है? मोहम्मद अली की बुक बात करें बच्चे, द ग्रेटेस्ट बुक, ये भी एक मुक्केबाज रहे हैं सफल, तो क्या बोलोगे? द ग्रेटेस्ट बुक के राइटर कौन है? मोहम्मद अली। द ग्रेटेस्ट किसकी है? मोहम्मद अली की। क्रॉसिंग बाउंड्री किसकी? केविन पीटरसन की। ऑन क्या बोलोगे आपका, सॉरी, स्टैंडिंग माई ग्राउंड किसकी है? वो मैथ्यू हेडन की है। और आपका माइक टाइसन की अनडिस्प्यूटेड ट्रुथ और आयरन एम्बिशन दोनों बुक हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे आएंगे, अगले प्रश्न पर चलते हैं। जंग तालम कौन से भारतीय राज्य का लोक नृत्य है? बहुत इंपॉर्टेंट भी है, इस बार आपका फेस 11 एसएससी के द्वारा आयोजित हुआ प्रश्न पूछा गया। जंग तालम में कौन सा भारतीय राज्य का लोक नृत्य है? क्लासेस में मैंने आपको कराया था जंग तालम, बोलेंगे जी कहाँ का है? पश्चिम बंगाल का है क्या, मिजोरम का है, असम का या फिर नागालैंड का है? तो बहुत सारे बच्चों का आंसर ए, बहुत सारों का बी, ज़्यादातर बच्चों का आंसर बी आया, एकदम से ठीक है बच्चे। आलम या लाम, आलम या लाम कहीं भी दिखे याद रख लेना, आलम या लाम दिखे, आलम या लाम से मतलब कैसा है? जैसे थंग लाम नृत्य है, लाम हो गया थंग लाम, ठीक है। या मैं पूछ करूं आपसे जंगालम नृत्य, कौन सा? जंगालम नृत्य। ऐसे ही जंगतालम नृत्य कहाँ का है? मिजोरम का है। एक बच्चा यहाँ पर सरला मकई होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, सरला मकई डांस जो एक सैनिक नृत्य है। ऐसा कौन सा नृत्य है जो सैनिकों द्वारा खुशी में आयोजित किया जाता है? सरला मकई। चेराव नृत्य मोस्ट इंपोर्टेंट मार्क करना, किस नृत्य को बांस नृत्य कहा जाता है जो आपका आयोजित होता है मिजोरम में, ठीक है। खुले में चिलम पी रहा है उसके मजे आ रहे हैं, खुल्लम और चेलम ये भी इंपॉर्टेंट है, कहाँ के हैं? खुल्लम और चेलम ये भाई साहब आपके मिजोरम के हैं। तो लाम या आलम, जैसे जंगतालम, जंगलाम, थंगलाम।
सरला मकई सैनिक डांस है। चेराव, खुल्लम और चेलम ये कहाँ के डांस है भाई साहब? ये हम कहेंगे ये भैया जी मिजोरम के डांस है। कभी भी क्या बोलेंगे, कभी भी गलत नहीं करना है। बहुत बढ़िया। पापनाशम पर पंडित कह रहे हैं गुरुजी क्या आपने मुझे पहचाना? हाँ जी भाई साहब मैंने आपको पहचान लिया, आप मेरे साथ पढ़ाई करते थे और आप अभी भी तैयारी कर रहे हैं। बहुत शानदार, इस बार आपका सिलेक्शन हो, बहुत गजब। पापनाशम सिवन निम्नलिखित में से किस संगीत से संबंधित है? किस संगीत से संबंधित है? चलेंगे बोलेंगे। कितने टाइम में होता है टी ट्वेंटी? बच्चे दो वर्षों में आयोजित होता है मेरे प्यारे दोस्त, दो वर्षों में आयोजित होता है जनरली, लेकिन फिक्स टाइम नहीं है कि दो वर्ष में ही होगा, ये बात भी याद रख लो। आगे आएंगे। पापनाशम शिवम निम्नलिखित में से किस संगीत से संबंधित है? पंजाबी से। ये बच्चे पापनाशम शिवम दरअसल में तमिलनाडु के रहने वाले हैं और बहुत चर्चित व्यक्ति हैं। कौन से डांस से इनका संबंध है? बहुत सारे बच्चों का आंसर आया सी, ध्रुपद, एकदम से गलत है। कर्नाटक म्यूजिक, मुझे बताएं कर्नाटक साउथ का म्यूजिक है कि नॉर्थ का म्यूजिक है? मैंने आपको कहा था नॉर्थ में, भारत में, उत्तर भारत में कौन सा होता है? हिंदुस्तानी म्यूजिक चलता है। कौन सा? हिंदुस्तानी म्यूजिक कहाँ पर आपका प्ले होता है? नॉर्थ में। साउथ में कौन सा होता है? कर्नाटक संगीत होता है जी। साउथ में कौन सा होता है भाई साहब? साउथ में कर्नाटका म्यूजिक होता है। क्या बोलोगे? कर्नाटका म्यूजिक कहाँ पर है? ये साउथ में आयोजित होता है। अगर मैं बात करूं कहाँ कहाँ पर, एक तो नाम ही कर्नाटक हो गया और इसके पड़ोसी आंध्र। और प्रश्न सुनना कितना गजब प्रश्न एसएससी पूछती है, तमिलनाडु और केरल। क्या बोलोगे? तमिलनाडु और केरल। अच्छा भैया ये तो दक्षिण के हो गए। हाँ जी देखो बच्चे, प्रश्न पूछा जाता है निम्नलिखित में से कौन से राज्य का संबंध कर्नाटक संगीत से नहीं है? तो उत्तर भारत के किसी राज्य को विकल्प में दे देगा कभी कभार, या इन चारों के अलावा कोई भी दे दे, मान के चलो महाराष्ट्र दे दे आपको, उड़ीसा दे दे, प्रायोरिटी उन्हीं की रखता है, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे, इन चारों में कर्नाटक म्यूजिक होता है, दक्षिण भारत का कर्नाटक म्यूजिक है, कभी भी गलत नहीं करना है। बोले भैया कभी गलत नहीं करेंगे। अच्छा मुझे बोलेंगे फादर ऑफ कर्नाटक म्यूजिक किसको कहा जाता है? फादर ऑफ कर्नाटक म्यूजिक किसको कहा जाता है जी? पुरेंद्र दास को कहा जाता है। ये मैं आपको बता चुका था। कौन है? पुरेंद्र दास। अच्छा अगर हम बात करें आपका कर्नाटक म्यूजिक की, इससे संबंध है त्रिमूर्ति का। किसका? त्रिमूर्ति। तीन लोग एक साथ परफॉर्म करते हैं। क्या नाम है? त्यागराज हैं, त्यागराज हैं, मुथु स्वामी हैं। मुथु स्वामी तो जी पुरानी फिल्मों में आते थे, नहीं वो एक नाम था। मुथु स्वामी है और श्याम शास्त्री हैं। कौन है भाई साहब? श्याम शास्त्री है। इन तीनों लोगों को हम त्रिमूर्ति के नाम से जानते हैं। त्रिमूर्ति के नाम से क्या बोलोगे? त्रिमूर्ति के नाम से हम जानते हैं, ठीक है। एक आपके बच्चे, एक आपका क्या बोलोगे कर्नाटक म्यूजिक से एम एस सुब्बुलक्ष्मी है। थम्स अप आ जाना चाहिए सबका, थम्स अप इस बात पर आना चाहिए कि इनको भारत रत्न किस वर्ष मिला।
पहली संगीतकार हैं। 2017 Delhi Police ने पूछा, 2020 Delhi Police ने पूछा, बच्चों ने तब भी लता मंगेशकर चुना, बहुत सारे दोस्तों ने। बोलेंगे एम एस सुब्बुलक्ष्मी 1998 आपका आना चाहिए। और चौथा नाम है मैसूर सदाशिव राव। क्या बोलोगे? मैसूर सॉरी मैसूर सदाशिव राव का संबंध किससे है? मैसूर सदाशिव राव का संबंध कर्नाटक यानी दक्षिण भारत के संगीत से है। किससे? दक्षिण भारत के। हिंदुस्तानी म्यूजिक की बात करें बच्चे, इससे क्या क्वेश्चन पूछेगा? जैसे ध्रुपद है, ख्याल है, पंजाबी है, ये सब हिंदुस्तानी म्यूजिक की शैलियां हैं। पूछा जाता है कितनी स्टाइल में हिंदुस्तानी म्यूजिक होता है? दस शैलियाँ। सारे गामा पादानी ऐसे बोलते हैं ना, तो वो भी हिंदुस्तानी म्यूजिक से ही है। क्या बोलेंगे जी? दस शैलियाँ। दस शैलियों में सबसे इंपॉर्टेंट है आपकी ध्रुपद। क्या बोलोगे? ध्रुपद सबसे पुरानी शैली। कभी पूछे सबसे पुरानी शैली हिंदुस्तानी म्यूजिक की कौन सी है, तो ध्रुपद शैली है। जैसे एक नाम आता है ठुमरी, क्या बोलोगे? ठुमरी शैली है। ख्याल गायक होता है, बड़ा ख्याल जो धीमा गाए, छोटा ख्याल गायकी जो तेज गा दे, एकदम से तेज गाए, जिसके लिए बेगम अख्तर को हम जानते हैं, वो ख्याल गायकी से है बेगम अख्तर। ऐसे ही एक ठुमरी है, ठुमरी शैली से कौन है? ठुमरी की क्वीन कौन बताई थी मैंने को आपको, the queen of thumri style in Hindustani music. Hindustani संगीत में ठुमरी म्यूजिक की रानी किसको कहा जाता है? आंसर जबरदस्त आने चाहिए। क्या बोलोगे जी? गिरिजा देवी। क्या बोलोगे? गिरिजा देवी होगी। क्या बोलेंगे जी? गिरिजा देवी होगी। कभी गलत नहीं करना है। क्या बोलेंगे? कभी गलत नहीं करना है, नेवर। कोई परेशानी, कोई दिक्कत। और कर्नाटक म्यूजिक हमेशा याद रख लेना, ये कैसा संगीत है? एक भक्ति संगीत है, ये मैं आपको बता चुका हूं, ठीक है। आगे आएंगे। निम्नलिखित में से किस भारतीय संगीतकार की आत्मकथा का शीर्षक रागमाला है? किसने आपका रागमाला नाम से किताब लिखी है? कौन है वो? क्या बोलेंगे जी? क्या बोलेंगे? विश्व मोहन भट्ट हैं क्या, या अमजद अली खान है, या जाकिर हुसैन है, या फिर रविशंकर हैं? क्या बोलेंगे जी? पंडित रविशंकर। बताओ कौन सा वाद्य यंत्र ये बजाते हैं, किस वाद्य यंत्र से इनका संबंध है? भाई साहब सितार से। भारत रत्न इतना ही इंपॉर्टेंट इनका है जितना एम एस सुब्बुलक्ष्मी का। अभी पूछा गया एसएससी सीजीएल प्रीलिम्स चल रहे हैं आपका 1999 में चार प्लस एक ग्रैमी अवार्ड इनको मिले हैं, ठीक है, एक आपका ऑनरेरी अवार्ड और चार आपके मुख्य ग्रैमी पुरस्कार। मुझे बताओ सबसे पहले ग्रैमी पाने वाले पंडित रविशंकर हैं, नो डाउट जी। किस वर्ष में उनको सबसे पहले ग्रैमी मिला था? शानदार उत्तर आना चाहिए, याद रख लेना। सबसे पहले पाने वाले पुरुष हैं ये भारतीय, सबसे पहले पुरुष हैं, सबसे पहले किस वर्ष मिला था जी? 19 में मिला था। एक और किताब पूछता है एसएससी इनकी, माय लाइफ माय म्यूजिक। क्या बोलोगे? My life my life my music पुस्तक के लेखक कौन है? कल का प्रश्न बताऊं आपको, आपका चौथी शिफ्ट में पूछा गया एसएससी सीजीएल में, इनकी पत्नी से प्रश्न पूछा गया था, अन्नपूर्णा देवी का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? आप लोग मुझे बता दें फटाफट से। तो वाद्य यंत्र इनका सितार हो गया, कभी गलती नहीं करेंगे। हाँ, इनके टीचर और पूछे जाते हैं, पत्नी तो मैं आपको बता चुका था, गुरु पूछे जाएं कभी अलाउद्दीन खान हैं। कौन है? अलाउद्दीन खान इनके टीचर थे, इनके गुरु थे। कौन थे? अलाउद्दीन खान इनके गुरु थे, कभी गलती ना करें, ठीक है। क्या बच्चों का आंसर आया भी जरा दिखाएंगे कमेंट सेक्शन। बहुत गजब, कुछ बच्चे कह रहे हैं सितार बजाती हैं। बच्चे इनकी बेटी हैं वो, इनकी बेटी अनुष्का शंकर वो सितार बजाती है, लेकिन इनकी पत्नी अन्नपूर्णा देवी वो सुरबहार से हैं। बहुत सारे बच्चों का सही आंसर आया सुरबहार। विश्व मोहन भट्ट का संबंध किससे है? बच्चे ये मोहन वीणा के जनक हैं। कौन बोलोगे? फादर ऑफ मोहन वीणा। मोहन वीणा के जनक कौन है? ये विश्व मोहन भट्ट हैं, जिनको 2017 का 2017 का पद्म भूषण मिला था। हमेशा याद रख लेना, 2017 का पद्म भूषण मिला था। कभी पूछा जाए विश्व मोहन भट्ट के गुरु कौन है, इनके गुरु हैं रविशंकर जी, जो विकल्प डी हैं, जो सितार से संबंधित हैं। अमजद अली खान का संबंध किससे है? बोले जरा, अमजद अली खान का संबंध किससे है? क्या बोलेंगे जी? अमजद अली खान सरोद से संबंध रखते हैं, इन्हीं को हम सरोद सम्राट कहते हैं। क्या बोलते हैं? सरोद सम्राट कहते हैं। इन्हीं का असली नाम है मासूम अली खान। क्या बोलोगे? असली नाम है मासूम अली। किसका नाम है? मासूम अली इन्हीं का नाम है। बच्चे कौन से घराने से हैं? सेनिया घराने के छठी पीढ़ी के प्रतिपादक हैं। क्या बोलोगे? सेनिया घराना, जो बच्चे आपका अगर हम बात करते हैं अकबर के दरबारी थे तानसेन, उनके समय से चलता आया है सेनिया घराना। तो सेनिया घराने के संस्थापक हैं। इनकी पत्नी का नाम था शुभलक्ष्मी। क्या पूछोगे? शुभलक्ष्मी, जो भारतनाट्यम की कलाकार हैं। किसकी? भारतनाट्यम की कलाकार हैं। क्या बोलोगे? भारतनाट्यम की। यानी कि अमजद अली खान की शादी हिंदुओं में हुई। जैसे मैंने आपको बताया पंडित रविशंकर की जो पत्नी थी वो कौन थी? आपका रोशन, मैंने आपको बताया था रोशन आरा खान थी। ऐसे ही तो क्या बोलेंगे, इनकी पत्नी शुभलक्ष्मी थी अमजद अली खान। इनके दो बेटे और हैं। दो बेटे कौन कौन हैं इनके जरा बताएंगे भाई साहब। हम कहेंगे इनके पुत्र हैं जी, बहुत पूछे जाते हैं, अमान अली और अयान अली खान। क्या बोलोगे?
अमान अली और अयान अली खान। क्या बोलोगे? अयान अली। कौन से नोबेल कॉन्सर्ट में ये गए थे इनके अपने पुत्रों के साथ? बोले किस वर्ष के नोबेल पुरस्कार, जब शांति के नोबेल पुरस्कार दिए जा रहे थे तो ये अपने पुत्रों के साथ पार्टिसिपेट इन्होंने किया था। क्या बोलेंगे? 2014 के नोबेल कॉन्सर्ट में। गजब, तुम सबके बच्चे मैं पीठ थपथपाता हूं जो तुम इतने शानदार उत्तर हमेशा देते हो। जाकिर हुसैन जी का संबंध किससे है? जाकिर हुसैन जी इनके पिता हैं बच्चे अल्लाह रखा खान। किससे संबंधित हैं अल्लाह रखा खान? पिता पुत्र दोनों, तो हम कहेंगे ये भाई साहब आपका तबला से संबंधित है। किससे? तबला से संबंधित है। और मत भूलना 2023 का पद्म विभूषण इनको मिला है। क्या बोलोगे? 2023 का पद्म विभूषण आपसे पूछा जाएगा। 2023 का पद्म विभूषण याद है, मैंने आपको बताया था जाकिर हुसैन सबसे कम उम्र में पद्मश्री पाने वाले व्यक्ति हैं, क्योंकि बच्चे 1951 में इनका जन्म हुआ, 1988 में इनको पद्मश्री मिला था, कुल 37 वर्ष की उम्र में, और 37 वर्ष की उम्र में पाने वाले सबसे कम उम्र के पुरुष हैं ये। क्या बोलोगे? सबसे कम उम्र के व्यक्ति भी हम कहेंगे। सबसे कम उम्र में पद्मश्री किनको? जाकिर हुसैन जी को। दो ग्रैमी अवार्ड भी मिले हैं जाकिर हुसैन जी को। क्या बोलोगे? दो ग्रैमी अवार्ड भी मिले हैं, उन्नीस सौ बानवे का और सन 2009 का। क्या बोलोगे? उन्नीस सौ बानवे का और सन 2009 का ग्रैमी इनको मिल चुका है। आगे आएंगे। फुटबॉल मैच में दो गोल पोस्टों के बीच की दूरी कितनी होती है? दो जो गोल पोस्ट हैं बच्चे उनके बीच की दूरी कितनी होती है? 8.32 मीटर, 9.32, 6.32 या 7.32। गोल पोस्ट की बच्चे ऊंचाई भी आप मुझे बताएंगे, बड़ी पूछी जाती है, ठीक है, हाइट भी और इसकी डेप्थ भी, गहराई भी पूछी जाती है। तो जैसे ऊंचाई की बात करें, ऊंचाई तो 8 फीट होती है जी। गहराई की भाई साहब बात करें तो ये मीटर में 2.44 मीटर होती है। लेकिन कभी भी पूछे दो गोल पोस्ट के बीच की दूरी कितनी होती है तो उसको या तो हम 8 यार्ड कहेंगे या 7.32 मीटर कहेंगे। क्या कहेंगे? 7.32 मीटर कहेंगे, ठीक है। अगर मैं मैदान की माप करता हूं, एमटीएस में पूछा गया, एससीजीडी में पूछा गया, फुटबॉल के मैदान की माप 90 से 120 मीटर लंबा होता है और अगर बात करें 45 से 90 मीटर क्या होती है इसकी चौड़ाई यानी ब्रेथ होती है, ब्रेथ। मुझे अवधि बताएंगे, फुटबॉल टाइम जो टाइम होता है इसका मैच का कितने देर का होता है? भाई साहब 90 मिनट का होता है और एक्स्ट्रा करके कितनी देर ले जा सकते हैं? मैक्सिमम 120 मिनट तक ले जा सकते हैं। ब्रेक टाइम तो नहीं भूले, ब्रेक टाइम मैं तुमसे पूछता हूं, मुझे बताओ फुटबॉल मैच का ब्रेक टाइम कितना होता है? फुटबॉल मैच का ब्रेक टाइम कितना होता है? दो हाफ में 45-45 मिनट के दो हाफ होते हैं और ब्रेक टाइम भाई साहब कितना होगा? भैया जी 15 मिनट उत्तर आना चाहिए। भाई कमेंट चला दो बच्चों के, दिख नहीं रहे, उत्तर लिख भी रहे हैं या नहीं, जिंदे हैं कि या जिंदे हैं? 15 मिनट लिख रहे हैं, बहुत गजब, बहुत शानदार।
ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर भारत में कौन से दो शहरों को जोड़ता है? इसको हम बोलते हैं आपका पूर्व पश्चिम गलियारा। क्या? पूर्व पश्चिम जो गलियारा है, पूर्व पश्चिम गलियारा, औद्योगिक गलियारे बच्चे देश के विकास के लिए बनाए जाते हैं ताकि जो सामान है, उत्पादन है, उसको समय से पहुंचाया जा सके। ऐसा ना हो खराब रोड पर खराब व्यवस्था के चलते हुए रास्ते में ही टमाटर सड़ जाएं। और अब तो तुमको पता ही है टमाटर का क्या राग है, तुम्हें पता ही है। ऐसे बोल रहे बच्चे जी जब टमाटर के दिन आ गए तो हम तो इंसान हैं, हमारे दिन नहीं आएंगे क्या? हमारे भी दिन आएंगे। तो क्या बोलेंगे? सिलचर और पोरबंदर। तो सिलचर कहाँ पर स्थित है, किस स्टेट में है? जैसे पोरबंदर गांधी जी का जन्म स्थल है, गुजरात में है। ऐसे ही सिलचर कहाँ पर है भाई साहब? असम में है। कहाँ पर है? असम में सिलचर स्थित है। ठीक है, अगर बात करें ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर की लेंथ कितनी है, कुल कितनी लंबाई है इसकी, तो हम कहेंगे 3300 किलोमीटर लगभग है। क्या बोलेंगे? 3300 किलोमीटर लगभग इसकी क्या है बच्चे, लंबाई है। लेकिन मैं नॉर्थ साउथ की बात करूं, उत्तर दक्षिण गलियारे की बात करूं, उत्तर दक्षिण गलियारे की अगर मैं बात करूं जो इससे ज़्यादा लंबा है, लगभग 4000 किलोमीटर उसकी लंबाई है, 4000 किलोमीटर उसकी लंबाई है। मुझे बताएं कौन से दो स्थलों को जोड़ता है उत्तर दक्षिण। अगर बच्चे हम देखते हैं उत्तर से दक्षिण की बात अगर हम करें, उत्तर से दक्षिण यानी कि आपका ऐसे जोड़ता है, और जैसे पूर्व से पश्चिम गलियारा ये किसको जोड़ता है? ये ऐसे जोड़ता है, ऐसे जोड़ता है। तो ये कहाँ से कहाँ को क्या बोलोगे? ये जम्मू कश्मीर के श्रीनगर से केरल के कोच्चि को जोड़ता है, केरल के कोच्चि को जोड़ता है। तो दोनों काटते भी हैं एक दूसरों को, तो दोनों का मिलान बिंदु कहाँ पर है? क्या बोलोगे? दोनों का मिलान बिंदु किस शहर में है? उत्तर प्रदेश के झांसी में है। क्या बोलोगे? झांसी। खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी। तो क्या बोलोगे? झांसी में क्या है? इनका मिलान बिंदु है। कभी गलत तो नहीं करेंगे भाई साहब? नहीं भैया, कभी गलत नहीं करेंगे। एक कह रहा 3214, बेटा 3214 तो अगर हम बात करते हैं ना, वो पूर्व से पश्चिम की भारत की लंबाई है। गुहार मोती गुजरात से लेकर के आपका किबूथू अरुणाचल प्रदेश तक 3214 है, ये अंतिम बिंदुओं तक नहीं है। ठीक है, जैसे हम बात करते हैं आपका, सॉरी 3214 बोल दिया मैंने, 2933 है। अगर हम बात करें गुजरात के गुहार मोती से लेकर के किबूथू अरुणाचल प्रदेश तक, वो 2933 किलोमीटर है। अगर मैं ऊपर से देखे कश्मीर से कन्याकुमारी तक, वो 3214 बैठता है, 3214 किलोमीटर। ठीक है, आगे आएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द है जो स्तूप की संरचना से संबंधित नहीं है, जिसका स्तूप से मतलब नहीं है? वेदिका स्तूप में मैंने आपको बताया, छत्र बताया, हर्मिका बताया था, पूरा मैप लगा के बताया, चित्र बना के बताया, ये हर्मिका है, ये स्तूप है। लेकिन विमानन किसमें बताया था? विमानन या विमान, ये मंदिर संरचना है। जब मंदिर बहुमंजिला हो, दक्षिण के टेम्पल्स को हम देखते हैं, साउथ के बहुमंजिला द्रविड़ शैली में विमानन का इस्तेमाल होता है। विमानन का संबंध किससे है? टेम्पल यानी मंदिर से है।
सोशल सर्विस लीग की स्थापना बॉम्बे में किसके द्वारा की गई थी? सोशल सर्विस लीग की स्थापना बॉम्बे में किसके द्वारा की गई थी? क्या बोलोगे? एम एन रॉय, इनको बोलते नहीं जी, ये नरेंद्र नाथ भट्टाचार्य हैं। इनका असली नाम मैं आपको बता चुका हूं पहले भी, नरेंद्र नाथ भट्टाचार्य हैं। ये भारत में कम्युनिस्ट आंदोलन के लिए जाने जाते हैं। जरा बताओगे, प्रश्न पूछ लूं, थम्स अप कर दो भैया, कुछ भी पूछ लो बता देंगे। जबरदस्त सा पूछूंगा, ऐसा नहीं हल्का फुल्का। मुझे बताओ ताशकंद में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ताशकंद में, जिसके लिए इन्हीं को जाना जाता है, ताशकंद में कम्युनिस्ट पार्टी और कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना कब हुई थी, किस वर्ष में हुई थी? 1920। गजब, किसी प्रश्न को छोड़ दोगे या नहीं छोड़ोगे? 1920। गोपाल कृष्ण गोखले ने किया क्या सोशल सर्विस लीग की स्थापना? नहीं जी, गोपाल कृष्ण गोखले तो आपके भाई साहब, गोपाल कृष्ण गोखले क्या बोलोगे आपका 1905 के सर्वेंट्स, क्या बोलोगे? सर्वेंट्स सोसाइटी ऑफ इंडिया। क्या बोलते हैं? Servants society of India. Servants क्या बोलोगे? Servants society, sorry servants of India society नाम है उसका सही, सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी ऐसे लिखेंगे ठीक से, सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी किसके गुरु थे ये बताएंगे जरा, किसके ये राजनीतिक गुरु थे? तो बोलेंगे सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी जो पुणे में बनी थी। और गोपाल कृष्ण गोखले को ही बोलते हैं भारत का ग्लैडस्टोन। अब मैं तुमसे पूछूं, ये तो तुमने बता दिया होगा जी महात्मा गांधी के, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे, पॉलिटिकल टीचर थे उनके, गांधी जी के आध्यात्मिक गुरु रायचंद्र थे। लेकिन भाई साहब मुझे बताओ ये ग्लैडस्टोन का क्या मतलब है, ग्लैडस्टोन इनको क्यों कह रहे हैं? क्योंकि बच्चे ये एक उदारवादी नेता थे और ऐसे ही अमेरिका के राष्ट्रपति रहे हैं ग्लैडस्टोन, वो भी क्या है, एक उदारवादी नेता थे, एक उदारवादी नेता थे, ठीक है। गोपाल कृष्ण गोखले। नारायण मल्हार जोशी, इन्होंने बनाया था आपका सोशल सर्विस लीग 1911 में बॉम्बे में। क्या बोलोगे? 1911 में बॉम्बे में इसकी स्थापना हुई थी। और बच्चे क्या उद्देश्य था? समाज सुधार के उद्देश्य के लिए। किसके लिए? समाज सुधार के उद्देश्य के लिए इसको बनाया गया था। महादेव गोविंद रानाडे जी बताएंगे जरा, एम जी रानाडे किस संस्था से जुड़े रहे? एम जी रानाडे किस संस्था से जुड़े रहे हैं? तो क्या बोलेंगे जी? दक्कन एजुकेशनल सोसाइटी। क्या बोलोगे? दक्कन एजुकेशनल सोसाइटी से किसका संबंध है? दक्कन एजुकेशनल सोसाइटी किस वर्ष बनी थी ये बताएं।
दक्कन एजुकेशनल सोसाइटी जो बच्चे बनी थी आपका पुणे महाराष्ट्र में, क्या बोलोगे? पुणे महाराष्ट्र में बनी थी अठारह सौ चौरासी में। प्रश्न पूछा जाता है दक्कन, दक्कन यानी दक्षिण के लिए, दक्षिण को शिक्षित या शिक्षा सुधार के लिए। लेकिन बच्चे दक्कन एजुकेशनल सोसाइटी एकदम से नहीं बनी। 1880 में एक स्कूल बना था जिसको बोलते न्यू इंग्लिश स्कूल। कभी पूछे न्यू इंग्लिश स्कूल की स्थापना कब हुई थी? न्यू इंग्लिश स्कूल की स्थापना 1880 में हुई थी। कौन कौन लोग थे आपका बच्चे? विष्णु शास्त्री चिपलूणकर। क्या बोलोगे? विष्णु शास्त्री चिपलूणकर। याद रख लेना, एसएससी आजकल संगठन ढूंढती है। विष्णु शास्त्री सॉरी विष्णु शास्त्री चिपलूणकर थे और इनके साथ थे गोपाल गणेश अगरकर, जिनको हम जीजी अगरकर बोलते हैं। गोपाल गणेश अगरकर इनके साथी थे। गोपाल गणेश अगरकर इनके एक साथी थे। और कौन थे? बाल गंगाधर तिलक जी थे। कौन थे? बाल गंगाधर तिलक जी इनके साथी थे। तो इन तीन लोगों ने 1880 में बनाया था क्या आपका न्यू इंग्लिश स्कूल, और यही न्यू इंग्लिश स्कूल क्या बना था? दक्कन एजुकेशनल सोसाइटी। तो कभी भी पूछे कौन सा स्कूल था जो दक्कन एजुकेशनल सोसाइटी का आधार बना, तो हम कभी गलत तो नहीं करेंगे, हम कहेंगे भाई साहब न्यू इंग्लिश स्कूल बना था। कौन बना था? न्यू इंग्लिश स्कूल बना था। और बाद में यही 1885 most important question Fergusson college इसी संस्था ने बनाया। फर्ग्यूसन कॉलेज की स्थापना, फर्ग्यूसन कॉलेज की स्थापना महाराष्ट्र में कब हुई थी? तो क्या बोलेंगे? फर्ग्यूसन कॉलेज 1885 का बना। जैसे बच्चे फोर्ट विलियम कॉलेज पूछा जाता है सन 1800 का, उसी तरह 1885 का फर्ग्यूसन कॉलेज बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें बाद में आपका कौन-कौन लोग जुड़ गए थे। महादेव गोविंद रानाडे इसी संगठन से जुड़े रहे। धोंदो केशव कर्वे, मैंने आपको बताया था, जिनको उनके 100वें जन्मदिन पर भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था 1958 में, वो भी इसी संगठन से जुड़ करके ये लोग विधवा विवाह का विरोध कर, सॉरी, विधवा विवाह को ये लोग आपका मतलब मान्यता देते थे, लेकिन बच्चे स्त्री शिक्षा के लिए इन्होंने बहुत काम किया, विरोध किया इन सब लोगों ने। जहां कहीं पर सती प्रथा बची हुई थी उसका बहुत विरोध इन लोगों ने किया, थोड़ी अल्पमात्र बची हुई थी। आगे आएंगे, ब्राह्मणों को भूमि दान करने वाले सर्वप्रथम कौन थे? किस वंश ने सबसे पहले ब्राह्मणों को भूमि दान दिया? तो क्या कहेंगे जी, कौन लोग थे भूमि दान करने वाले? कुषाण वंश ने, शक वंश ने या सातवाहन वंश ने? तो क्या बोलोगे? सातवाहन। सातवाहनों के बच्चे संस्थापक आप मुझे बताओ, संस्थापक कौन थे? इनकी राजधानी आप मुझे बताएंगे, इनकी कैपिटल क्या थी, इनकी कैपिटल क्या थी, किस नदी के किनारे ये वंश था? नदी के किनारे ये वंश था आपका और बोलेंगे कितने वर्षों तक इस वंश ने शासन किया, बड़ा पूछा जाता है कितने वर्षों तक इस वंश ने शासन किया था। मुझे बुलाएंगे किस वंश के बाद ये उत्कर्ष पर आए, किस वंश के बाद, किस वंश के बाद उदय हुआ इनका, इनका मतलब इनकी प्रसिद्धि बढ़ी थी, ठीक है, किस वंश के बाद में। मुझे बताएंगे इनका सबसे प्रसिद्ध शासक कौन है, सबसे प्रसिद्ध शासक कौन था आपका बच्चे सातवाहनों का। क्या बोलोगे? सातवाहनों को सब जानते हैं जिन्होंने पोटीन और सीसे के सिक्के चलाए। आंध्र नाम है, संस्थापक थे शिमुक, शिमुक थे और आंध्र में था, इसीलिए इसी सातवाहन वंश को हम आंध्र वंश भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? आंध्र वंश भी भाई साहब हम इसको कहते हैं, ठीक है, आंध्र वंश भी कहते हैं। राजधानी क्या थी इनकी? पैठन बोले या प्रतिष्ठान बोले, प्रतिष्ठान बोले या कई बार परीक्षा में पैठन लिखा मिलेगा। कौन सी नदी के किनारे थे? गोदावरी रिवर के किनारे। शासन किया 300 वर्षों तक। कितने? 300 वर्षों तक, 60 बीसी से लेकर के दो सौ चौरासी, दो सौ चालीस ईस्वी तक, तभी तो होंगे 300। और किस वंश के बाद इनका उदय हुआ था? मौर्यों के बाद में। किसके बाद में? मौर्य वंश के बाद में इनका भाई साहब उदय हुआ था। कभी गलती नहीं करनी मेरे मित्र। निम्नलिखित में से किसने अंग्रेजी को फारसी भाषा के स्थान पर राजभाषा बनाया? यानी पहले फारसी थी कि बच्चे फारसी ऐसे ही नहीं आ गई देश में, फारसी को लेकर के आए था दिल्ली सल्तनत। दिल्ली सल्तनत में बच्चे इस्तेमाल होनी शुरू हुई फारसी, और मुगलों ने तो क्या कर दिया था, मुगलों ने तो अपनी राजभाषा बना लिया था। पूछा जाता है मुगलों की राजभाषा क्या थी? मुगलों की राजभाषा थी फारसी। तो उस समय तक फारसी दिल्ली में चलती थी, राजभाषा यही थी, लेकिन अंग्रेजों ने इसको बदल दिया। हम सब का आंसर मैकाले आएगा, मैं जानता था, लेकिन मैकाले गलत उत्तर है बच्चे। मैकाले आपका अगर पूछे अंग्रेजी शिक्षा का प्रचार प्रसार के लिए जाना जाता है। अंग्रेजी शिक्षा को इसने बच्चे प्रस्ताव दिया, ठीक है, प्रस्ताव दिया, लेकिन ये बना थोड़ी देगा, ये कैसे बना देगा? क्या मैकाले के पास बच्चे विधि आयोग के अलावा कोई पद रहा था? नहीं जी, उसके पास तो सिर्फ बच्चे 1835 में विधि आयोग का अध्यक्ष उसको बनाया गया था, 1834 के अधिनियम से जो विधि आयोग मैंने आपको बताया था। क्या बोलोगे? बेंटिक के समय पर यह हुआ, बेंटिक ने इसको बनाया था। बेंटिक जो 1828 से 35 तक था। बेंटिक जानते हो? बेंटिक का कौन सी घटना आप जानते हैं? भाई साहब हम जानते हैं कि ये भारत का, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल है। किस एक्ट से बना था? क्या बोलोगे? भारत का प्रथम गवर्नर जनरल ये किस एक्ट से बना था? तो क्या बोलोगे? 1833 के अधिनियम से, 1833 एक्ट से ये बना था बाकी सती प्रथा के लिए तो हम जानते ही हैं। क्या बोलोगे? सती प्रथा तो हम जानते ही हैं, ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी बोलेंगे। एक बच्चा कह रहा जी कण्व वंश के बाद में हुआ। बच्चे कण्व वंश एक अल्पकाल के लिए एक सीमित क्षेत्र में शासन करने वाला वंश है। कभी भी वंशावली अगर पूछी जाएगी तो कण्व काउंट नहीं करेंगे। ऐसे छोटे छोटे बहुत सारे राजवंश उस समय भारत में थे। क्या बोलेंगे? गणतंत्र दिवस की परेड के लिए राजपथ कौन से साल में स्थायी स्थल बन गया? गणतंत्र दिवस की परेड जो होती है भाई साहब राजपथ पर, अब तो मैंने आपको बता दिया राजपथ का अब तो नाम भी चेंज हो गया, कर्तव्य पथ कर दिया गया। तो ये कब से होती थी परेड? क्या बोलेंगे? कब से होती थी ये परेड? क्या बोलेंगे? 1955, 1957, 1954 या 1956? तो क्या कहेंगे भाई साहब, हमारा आंसर आएगा कौन से साल में स्थायी स्थायी स्थल बन गया? 1955। क्या बोलेंगे? 1955। सत्तावन नहीं, छप्पन भी नहीं, क्या बोलोगे? 1955 आंसर आना चाहिए सारे बच्चों का। आगे आएंगे, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय नागरिकों के लिए एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? कौन सा है जो मौलिक कर्तव्य की श्रेणी में नहीं आता? दार्शनिक स्वभाव और जिज्ञासा की भावना विकसित करना। मैं बच्चे तुमसे कह कह के थक गया, मैंने कहा भाई साहब अब मौलिक कर्तव्यों से प्रश्न नहीं पूछता, अब 11 में से ढूंढता है, 11 में से ढूंढता है। अब अभी प्रश्न दिखाऊंगा, फेस 11 का क्वेश्चन है, अभी आपसे पूछा गया, मैंने आपके पास पहुंचाया। मैं हमेशा कहता रहा नहीं पूछा जाएगा, नहीं पूछा जाएगा, कैसे पूछा जाएगा ये भी बताया। तो पहला नहीं है, क्या बोलोगे? दार्शनिक स्वभाव और जिज्ञासा की भावना विकसित करना, ये नहीं है। अगर हम बात करें A B C D E F G, सातवां कौन सा है बच्चे आपका? प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा करना। हम लोग जी जी तो जानते हो ना, ऐसे याद करो, मैं मुझे कराने पड़ेंगे, तुम नहीं करोगे, ऐसे याद रख लेना। देखो पर्यावरण बच्चे, पर्यावरण हम सब साथ रहेंगे, कैसे याद रखना? पर्यावरण हम सब साथ रहेंगे। तो 7 नंबर किसका आता है आपका? जी का है, ए बी सी डी में जी का होगा। क्या बोलेंगे? जी का होगा। सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना, ये किस में आता है? आई। हमारे घर में संपत्ति आई, क्या बोलोगे? हमारे घर में संपत्ति आई। क्या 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 अंगा च छ जय जय, क्या बोलोगे? च छ जय झ, झ पर आएगा आपका सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना, ठीक है। संपत्ति किसमें है? आई। संपत्ति, संपत्ति आई, याद रखोगे, संपत्ति आई, ठीक है। देश की रक्षा करना, क्या बोलोगे? देश की रक्षा करना हमारा धर्म है, डी से है, डी धर्म, देश की रक्षा धर्म, देश की रक्षा धर्म है, ऐसा बोलो दो तीन बार, देश की रक्षा धर्म, डी यानी कि क्या हो जाएगा? घ। हिंदी में दे दे तो घ कह देंगे, क्या कह देंगे? घ कह देंगे।
घ कह देंगे। ये पूछा गया प्रश्न, भारत के संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए के किस खंड में हमारी मिश्रित संस्कृति की समृद्ध विरासत को महत्व देने, महत्व देने और संरक्षित करने की आवश्यकता का उल्लेख है। और मैं लिख के देता हूं तुम्हें, तुम्हारी टेबल पर होने चाहिए हाथ से लिखे हुए। बच्चा आपके एग्जाम में भी पूछा जाएगा, आपके भी एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। तो आवश्यकता का उल्लेख है, क्या बोलेंगे? खंड ए, खंड एफ, खंड डी, यानी ये क्या हो गया? क्या हो गया। तो खंड ए में तो देश की एकता, अखंडता, राष्ट्रगान आदि के सम्मान की बात की गई है, तो ए तो नहीं होगा। क्या बोलोगे जी? खंड एफ में बात की गई है। खंड डी में बात करें, डी में अभी बताया, डी में तुम बताओ डी फोर क्या है? डी फोर धर्म है हमारा, क्या? देश की रक्षा, देश की रक्षा, देश की रक्षा होगा। क्या बोलेंगे? देश की रक्षा होगा। कभी गलत नहीं करना है, कभी भी गलत। सी में कौन बच्चा बताएगा? तीन चीजें आती हैं, देखो सी तीसरे नंबर पर होता है, थर्ड पर है, गे पर है, गे भी कह सकते हैं। सी में तीन चीजें आती हैं, तीन में तीन चीजें कौन कौन सी? इंतजार कर रहा हूं तुम्हारा लिखना जरा। पश्चिमी घाट की पहाड़ियों में प्रायः औसत तापमान कितना होता है? क्या बोलेंगे? प्रायः कितना तापमान होता है? सी अभी तक किसी बच्चे का जवाब नहीं आया, बताओ। और यार बहुत बढ़िया, एक बच्चे ने लिखा है प्रभुता एकता अखंडता, प्रभुता एकता अखंडता, ये तीन बात किसमें? सी में की गई हैं। प्रभुता एकता अखंडता, सी तीन में, सी तीसरे नंबर पर, ए बी सी तीसरे में बात की गई है, गलती नहीं करनी, नेवर, ठीक है। आगे आएंगे। पश्चिमी घाट की पहाड़ियों में प्रायः औसत तापमान कितना होता है? नवीन सर मेरी आइज वीक है। बच्चा सारी क्लासेस देखो, आइज वीक का सॉल्यूशन भी बता रखा है मैंने तुम्हें। आइज अपनी आंखें कैसे ठीक कर सकते हैं ये मैंने क्लासेस में बता रखा है। हर रोज मैं एक जैसी बात मेरे मित्र मेरे दोस्त रियली सॉरी नहीं बता सकता। पश्चिमी घाट की पहाड़ियों में प्राय औसत तापमान, एक तो बच्चे क्लास नहीं सुनते, मैं आपको टिप्स देता रहता हूँ क्या पढ़ना है। एक यहाँ बच्चे आते हैं कुछ स्टूडियो, क्लास से पहले मिल जाएंगे, कहेंगे जी दो मिनट बात करनी है, और फिर पूछेंगे जीएस की स्ट्रेटजी क्या है। क्लास के बाद जाऊंगा तो बच्चे बाहर बैठे मिलेंगे, अभी पूछेंगे जीएस की स्ट्रेटजी क्या है। रास्ते में रोड पर कोई मिलेगा, एक रात मिला रात को सवा दस बजे, पूरा जीएस की स्ट्रेटजी क्या है। भाई साहब अगर आप मेरी क्लास रोज देखते हो तो आपको पूछने की आवश्यकता ही नहीं होनी चाहिए, जरूरत ही नहीं होनी चाहिए, क्या जरूरत है। पश्चिमी घाट की पहाड़ियों में प्रायः औसत तापमान कितना होता है? क्या बोलोगे? 25 डिग्री सेल्सियस से नीचे होता है। मतलब अगर हम बात करें साउथ साइड का 24 डिग्री होता है, नॉर्थ साइड का लगभग 20 से 22 डिग्री होता है, लेकिन औसत में हम गिन लेते हैं उसको आपका लगभग 25 में काउंट करते हैं, 25 डिग्री सेल्सियस। मुझे बताएंगे पश्चिमी घाट किसको अलग करता है, किसको किससे अलग करता है, किसको पश्चिमी घाट किसको किससे अलग करता है भाई साहब, किसको किससे अलग करता है? क्या बोलेंगे जी? फटाफट से सबका आंसर आना चाहिए। तो आप कहेंगे भैया जो दक्कन का पठार है, दक्कन का पठार है, यानी दक्षिण में जो भारत के दक्षिण में मध्य से लेकर के दक्कन का जो पठार है, सॉरी दक्कन का जो पठार है, दक्कन का पठार को अरब सागर से अलग करता है। किससे अलग करता है? कभी भी पूछे अरब सागर से अलग दक्कन के पठार को कौन करता है, तो हम कहेंगे आपका क्या बोलेंगे जी, पश्चिमी घाट करता है। कौन? पश्चिमी घाट करता है। मुझे बताएंगे पश्चिमी घाट की शुरुआत कहाँ से होती है, वेस्टर्न कोस्ट की किस जगह से, और इसका अंत किस जगह पर होता है। बच्चे जो पश्चिमी भारत है, ये पश्चिमी घाट है, ये क्या है? ये पश्चिमी घाट है। कहाँ से शुरू होता, पार्टिकुलरली कहाँ से बोलेंगे, किस जगह से शुरू होगा, तो हम कहेंगे भैया जी इसकी शुरुआत होती है सोनगढ़ गुजरात से। कहाँ से? सोनगढ़ भाई साहब गुजरात से इसकी शुरुआत होती है, गुजरात से, और अंत इसका होता है मारुथवाज तमिलनाडु पर। क्या बोलोगे? मारुथवाज तमिलनाडु। क्या बोलेंगे? अंतिम स्थल है बच्चे, क्या बोलेंगे? अंतिम स्थल है। आपसे कभी पूछा जाए पश्चिमी घाट की कुल लंबाई कितनी है, लगभग में कुल लंबाई पूछे वेस्टर्न बच्चे कोस्ट की आपका या वेस्टर्न घाट की, तो क्या बोलेंगे? कुल लंबाई, सॉरी वेस्टर्न कोस्ट नहीं बोल सकते, वो तो पश्चिमी तट हो जाएगा। वेस्टर्न घाट की कुल लंबाई आपसे पूछे तो हम कहेंगे 1600 किलोमीटर है जी, 1600 किलोमीटर है। कौन कौन से राज्यों में है? महाराष्ट्र में, गोवा में, गोवा में, कर्नाटक में, तमिलनाडु में और केरल तक इसकी। महाराष्ट्र क्या बोलोगे कहाँ से शुरू हो जाता है? गुजरात में थोड़ा सा हिस्सा आता है, मैंने बताया सोनगढ़ से जब इसकी शुरुआत होती है। एरिया पूछे कभी भी, क्षेत्रफल पूछे तो कहना साठ हजार वर्ग किलोमीटर। क्या बोलोगे? साठ हजार वर्ग किलोमीटर इसका एरिया है। कभी पूछे पश्चिमी घाट की एवरेज हाइट कितनी है, औसत ऊंचाई भाई साहब कितनी है, औसत ऊंचाई की बात करें तो बोलेंगे बारह सौ मीटर है। कभी पूछे पश्चिमी घाट पर कौन से प्रमुख दो दर्रे हैं, तो थाल घाट और भोर घाट। तुम बताओ थाल घाट दर्रा किस राज्य में है, किस स्टेट में? स्टेट लिखा दिखना चाहिए जब मैं कमेंट सेक्शन देखूं। थाल घाट दर्रा और भोर घाट दर्रा, क्या बोलोगे? थाल घाट दर्रा और भोर घाट दर्रा, महाराष्ट्र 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 महाराष्ट्र, गजब, बहुत शानदार। थाल घाट भोर घाट दर्रा। अगर बच्चा पूछे इसमें, अगर हम बात करते पश्चिमी घाट में एक पड़ती है सह्याद्री सीरीज, क्या पड़ती है? दूसरा पेन लेते हैं, क्या पड़ती है यहाँ पर? सह्याद्री सीरीज पड़ती है, ठीक है। और ये जो सह्याद्री सीरीज है आपका, सह्याद्री श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है ये बताएंगे। सह्याद्री श्रेणी में उत्तरी ऊंची चोटी कौन सी है? दो चोटी पूछी जाती हैं, उत्तरी चोटी नहीं लिखेंगे, उत्तरी ऊंची चोटी लिखो। उत्तरी ऊंची चोटी कौन सी है, क्या बोलोगे? उत्तरी ऊंची चोटी कौन सी है?
कलसुबाई है। क्या बोलोगे? कलसुबाई है बच्चे, जो आपका क्या बोलोगे 1646 मीटर ऊंचाई है। दूसरी है इसकी सालहर, वो आपको याद करने की जरूरत नहीं है। मुझे बताओ कलसुबाई कहाँ की सबसे ऊंची चोटी है? क्या बोलेंगे भैया? कलसुबाई महाराष्ट्र की, मैंने तुम्हें लिखवाई है क्लास में ही। इसी को बोलते Everest of Maharashtra. Everest of Maharashtra कौन है? कलसुबाई है। लेकिन पूछे सह्याद्री सीरीज की दक्षिणी ऊंची चोटी कौन सी है? दक्षिणी ऊंची चोटी, तो हमारा आंसर आएगा बच्चे कुद्रेमुख। क्या बोलोगे? कुद्रेमुख हमारा आंसर आना चाहिए। क्या बोलोगे? कुद्रेमुख हमारा आंसर आना चाहिए। भाई साहब अगर कुद्रेमुख छोड़ करके भैया पूरा पश्चिमी घाट पूछ ले, पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी सह्याद्री वह्याद्री कुछ ना दे, तब क्या बोलोगे? सबसे ऊंची फिर तो भैया अनाई मुड़ी है। क्या बोलोगे? अनाई मुड़ी है। क्या बोलेगा? अनाई मुड़ी है, जो छब्बीस सौ पचानवे मीटर है, छब्बीस सौ पचानवे मीटर है, अनाई मुड़ी बोलेंगे अगर कुछ नाम ना दे। लेकिन नीलगिरी लिख दे, नीलगिरी भी किस में है? वो भी पश्चिमी घाट में है। अगर भाई साहब सोचो सोचो जरा, अगर उसने नीलगिरी लिख करके तुमको दे दिया तो नीलगिरी पे क्या लिखोगे? नीलगिरी पे हम लिख देंगे भैया डोडा बेट्टा। मीटर में ऊंचाई दिखनी चाहिए मुझे इसकी। क्या बोलोगे भैया? डोडा बेटा छब्बीस सौ, छब्बीस सौ आपका छब्बीस सौ सैंतीस मीटर की, छब्बीस सौ सैंतीस मीटर बहुत पूछी जाती है इसकी हाइट। और दूसरी पूछ ले, दूसरी पूछ ले नीलगिरी की, अब डोडा बेटा ही थोड़ी पूछता रहेगा हमेशा, तो बोलना मकरती है पच्चीस सौ चौवन मीटर की। कौन सी है? मकरती है दूसरी, ठीक है, मकरती है दूसरी। नेक्स्ट, पद्म पुरस्कार 2021 से सम्मानित अंशु जाम सेनपा, इतनी चर्चित हैं बच्चे देश में अंशु जाम सेनपा। बोलेंगे भैया हमने नाम नहीं सुना, तुम नहीं सुनोगे तो चर्चा नहीं रहेगी क्या किसी की? क्या बोलोगे? को निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में उनकी उत्कृष्ट उपलब्धियों के लिए सम्मानित किया गया? देश में एक पुनीत नाम का आदमी है, लोगों ने उसको लॉर्ड बता दिया, मतलब उसके नाम के आगे बहुत सारे लोग लॉर्ड लिखने लग गए और लिख रहे हैं लोग बाग। मैं ये सोच रहा हूँ इस देश में लोगों के पास काम नहीं है, इनके पास प्रोडक्शन नहीं है, कुछ ये कर नहीं सकते, ये लोगों के प्रचार में लगे रहते हैं। कह रहे कि कोई फलाना यहाँ गया उसके लिए वोट कर दो, कोई बिग बॉस में गया उसके लिए वोट कर दो, क्या क्या मतलब लोग करते रहते हैं, आप सोचो, ठीक है। तो चर्चा देश में ऐसे लोगों की भी होती है, लेकिन ये ये भारत की शेरनी है अंशु जामसेनपा। किससे बच्चे? पर्वतारोहण से। भैया क्यों है ये प्रचलित? बच्चे पांच बार एवरेस्ट चढ़ गई, पांच बार एवरेस्ट, कर दो सैल्यूट, बोलो भारत माता की जय। पांच बार एवरेस्ट चढ़ी हैं और सबसे बड़ी बात है एक सप्ताह में दो बार चढ़ गई, एक सप्ताह में दो बार। किस प्रदेश से इनका संबंध है? तो बोलना अरुणाचल प्रदेश से है। किससे है? अरुणाचल प्रदेश से है। है ना गजब बात, अरुणाचल प्रदेश से इनका संबंध है।
मुझे बताएं पहली महिला कौन है भारत की? हम सब जानते बछेंद्री पाल है। ये बताओ बछेंद्री पाल किस वर्ष में, किस वर्ष में बच्चे आपका एवरेस्ट पर चढ़ी थी? बछेंद्री पाल क्या बोलोगे? 29 मई 1984 को, 29 मई 1984 को बच्चे। और मुझे बताओ विश्व की कौन सी महिला बनी थी? भारत की पहली है लेकिन विश्व की पांचवी महिला ये बनी थी। कौन सी? पूछे विश्व की कौन सी महिला बनी थी तो पांचवी महिला ये बनी थी, लेकिन पूछे तो पहली भारतीय थी। कौन थी? पहली भारतीय थी, पहली भारतीय थी। प्रेमलता अग्रवाल जी का नाम जानते हो? हाँ जी जानते हैं। प्रेमलता अग्रवाल एवरेस्ट पर गई हैं बच्चे। प्रेमलता अग्रवाल, सबसे इंपॉर्टेंट बात है नॉर्थ यूएसए जो उत्तर अमेरिका है उसका ऊंचा पर्वत है मैकिनले। यूएसए के मैकिनले पर पहुंचने वाली एकमात्र भारतीय, यूएसए मैकिनले पर, मैकिनले पर प्रथम महिला है ये। क्या बोलोगे? प्रथम भारतीय महिला। क्या बोलोगे? प्रथम भारतीय महिला कौन है? वो प्रेमलता अग्रवाल हैं। ठीक है। संगीता बहल, संगीता बहल हमको याद रख लेनी होंगी बच्चे, क्योंकि ये सबसे अधिक उम्र में एवरेस्ट पर पहुंची, सबसे अधिक उम्र में पहुंचने वाली महिला। पहले रिकॉर्ड प्रेमलता अग्रवाल के पास था क्योंकि वो 48 वर्ष में चढ़ी थी, लेकिन बच्चे संगीता बहल 53 की एज में, किसमी एज में? 53 की एज में। ठीक है, 53 की एज में। ऐसे ही मालावत पूर्णा जानते हो? बोले यस और नो। मालावत पूर्णा को हम किस लिए जानते हैं? सबसे कम उम्र में। क्या बोलोगे? सबसे कम उम्र में, सबसे कम उम्र में कहाँ की हैं जी? तेलंगाना की हैं, 13 वर्ष और 11 माह की उम्र में। क्या बोलोगे? 13 वर्ष और 11 माह की उम्र में मालावत पूर्णा बोलेंगे। क्या बोलेंगे? मालावत पूर्णा हम कहेंगे, मालावत पूर्णा, सॉरी, क्या बोलेंगे? मालावत पूर्णा। संतोष यादव जी को जानते हो? संतोष यादव जी को जानते हो? हाँ जी। इनको क्यों जानते हैं? क्योंकि बच्चे ये दो बार चढ़ी थी लगातार, 92 93 में। संतोष यादव जी को जानते हैं, लेकिन नुंगसी और तासी मलिक को जानते हो क्या? नुंगसी मलिक और तासी मलिक को जानते हो? नुंगसी और ताशी मलिक को, इनको क्या रिकॉर्ड है? एवरेस्ट से इनका क्या संबंध है बच्चे? ये जुड़वा बहनें हैं जो एवरेस्ट पर चढ़ी, एवरेस्ट पर पहुंचने वाली जुड़वा बहनें। क्या बोलोगे? एवरेस्ट पर पहुंचने वाली जुड़वा बहनें हैं, कभी गलती नहीं करनी है। क्या बोलोगे? कभी गलती नहीं करनी है, नेवर, कभी भी गलती नहीं करेंगे। अच्छा आप मुझे बताओ एवरेस्ट की हाइट कितनी है? ये कौन कह रहे हैं? बोलेंगे बहुत बढ़िया जी, क्या कह रहे हैं आपका 1953 में चढ़, अरे नहीं 1953 में बच्चे वो एडमंड हिलेरी और तेंजिंग नोर्गे थे, न्यूजीलैंड के और आपका नेपाल के थे। प्रथम भारतीय कौन बताए थे मैंने एवरेस्ट पे? पुरुष, नाम बताओ जरा। प्रथम भारतीय व्यक्ति जो एवरेस्ट पर पहुंचे, क्या नाम है उनका? अभी भी होंगे बहुत सारे बच्चे जो गलत लिख देंगे, बोलेंगे 8848 दशमलव एट सिक्स, बहुत गजब उत्तर दिया है आपने। अवतार सिंह चीमा, वेरी गुड, शाबाश, बहुत बढ़िया, अवतार सिंह चीमा है। आगे आएंगे। झेलम नदी निम्नलिखित में से किस उद्गम स्थल से निकलती है? झेलम रिवर चेमायू गडुंग ग्लेशियर से निकलती है? नहीं भाई साहब, ब्रह्मपुत्र कहेंगे। कौन बोलोगे? ब्रह्मपुत्र कहेंगे। मानसरोवर झील के निकट से सिंधु निकल जाएगी। कौन सी? सिंधु। और जम्मू कश्मीर की वैरीनाग झील से झेलम नदी निकलती है। राकस ताल से क्या बोलोगे? ये सतलज, सतलज नदी निकलती है। क्या बोलोगे? सतलज नदी, जो पंचनद का एक हिस्सा है। क्या बोलोगे? सतलुज, झेलम, रावी, व्यास, सतलुज, झेलम, रावी, व्यास। और पांचवी नदी मैं तुमसे पूछता हूं हमेशा, जरा बताएं। सतलम, सतलज हो गई आपकी, झेलम हो गई, रावी हो गई, व्यास हो गई, पंचनद की पांचवी नदी कौन सी है? जरा बोल दो फटाफट से, आंसर आना चाहिए, गजब सा उत्तर आना चाहिए। Chenab, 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 very good. आएंगे। हिंदू धार्मिक स्थल चंद्रनाथ पहाड़ी निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? चंद्रनाथ पहाड़ी का संबंध किस देश से है? बोले जी चंद्रनाथ पहाड़ी क्या श्रीलंका, भूटान, नेपाल या बांग्लादेश? भाई साहब बांग्लादेश सही उत्तर होना चाहिए। और मैं पूछूं इन चारों देशों का एसएससी के लिए ये भी इंपॉर्टेंट है, इनकी ऊंची चोटी कौन कौन सी है? बोले जरा। श्रीलंका की कौन सी है? पिदुरुत गला है। क्या बोलोगे? पिदुरुत, क्या बोलेंगे? पिदुरुत बोलते, पिदुरुत लगाला, पिदुरुत लगाला। भूटान की सबसे ऊंची चोटी जिस पर कोई माउंटेनियर नहीं चढ़ पाया, क्या बोलते हैं इसको बच्चे? गंगखर पुनसुम है। कौन सी है? गंगखर पुनसुम है। नेपाल की सबसे ऊंची चोटी भैया सागर माथा है, माउंट एवरेस्ट जिसको हम कहते हैं, सागर माथा। नेपाल में इसको किस नाम से जानते हैं? सागर माथा के नाम से जानते हैं। और बांग्लादेश की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? केकरा डोंग है। कौन सी है? केकरा डोंग है भाई साहब। क्या बोलोगे? केकरा डोंग है। आगे आएंगे। लिंकन सूचकांक क्या मापता है? एक लिंकन इंडेक्स है बच्चे। अगर हम बात करें लिंकन इंडेक्स किसका मेजरमेंट करता है, किसको मापता है, जरा बताएंगे। किसको मापेगा जी? जनसंख्या जन्म दर को, जनसंख्या घनत्व को, या फिर जनसंख्या के आकार को, या बोले तो जनसंख्या मृत्यु दर को। भाई साहब जनसंख्या के आकार को, पॉपुलेशन साइज किसका? पशु प्रजाति का, मनुष्यों का नहीं, पशु प्रजाति का मापता है। और इसको, इसको हम लिंकन पीटरसन मेथड भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Lincoln Peterson method, Lincoln Peterson विधि भी इसको कहते हैं हम। तो किसको मापने में आती है ये? ये जनसंख्या का आकार बताती है, पॉपुलेशन साइज बताती है, एक गिनती को बताती है, पॉपुलेशन की एक काउंटिंग को भाई साहब बताएगी। भारत ने किस पंचवर्षीय योजना के दौरान मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाया? मिश्रित।
बोलेंगे जी किसके दौरान मिश्रित, आप जानते हैं भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है जी, भैया जी मिश्रित अर्थव्यवस्था है, लेकिन मैं पूछूं किस वर्ष में इसको, यानी किस पंचवर्षीय योजना में इसको अपनाया गया था, तो बहुत सारे कमेंट सेक्शन दिखाओ भाई, क्या कर रहे हो, क्यों साइड कर रहे हो, दिखाओ। बहुत बढ़िया, कुछ बच्चों का आंसर दूसरी और कुछ का आंसर आया जी तीसरी। तो क्या कहेंगे भैया, दूसरी पंचवर्षीय योजना, जितने भी बच्चे आंसर दे रहे एकदम से ठीक है। दरअसल में बच्चे 1944 में बॉम्बे प्लान आया, बॉम्बे प्लान आया जिसमें पहली बार ये उद्देश्य किया गया, लेकिन ये क्रियान्वयन नहीं हो पाया, ठीक है, क्रियान्वयन नहीं हो पाया पंचवर्षीय योजनाओं का। लेकिन मिश्रित अर्थव्यवस्था दूसरे में, दूसरे सा मतलब क्या है, 1956 से 61 के दौरान किसने मॉडल बनाया था सेकंड का? पीसी महालनोबिस ने। कौन थे? पीसी महालनोबिस ने बच्चे, पीसी महालनोबिस मॉडल पर दूसरी पंचवर्षीय योजना आधारित थी, ठीक है। बाहरी उद्योगों को इसमें बढ़ावा दिया गया था और साथ में मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाया गया। बाहरी उद्योग से मतलब क्या था बताएंगे, कौन कौन से उद्योग थे। और कभी पूछे समाजवाद की धारणा स्थापित करना किसका उद्देश्य था? समाजवाद की धारणा धारणा स्थापित करना, धारणा स्थापित करना, स्थापित करना, ये क्या था? इसका उद्देश्य था। क्या बोलोगे? ये इसका उद्देश्य था, ठीक है। और बाहरी उद्योग में कौन कौन से आते हैं? दुर्गापुर, भिलाई और राउरकेला। ये कब स्थापित किए गए बच्चे? क्या बोलोगे? बाहरी उद्योग में कौन कौन से? दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में, ठीक है। क्या बोलोगे? भिलाई आपका बच्चे, भिलाई और राउरकेला उड़ीसा में। ये कहाँ स्थापित किए गए? सेकंड पंचवर्षीय योजना में ये भी किए गए। अच्छा, पहली पंचवर्षीय योजना कौन से मॉडल पर थी? पहली बच्चे 1951 से छप्पन चली, छप्पन चली, ठीक है। ये कौन सा मॉडल था? पहली का था भाई साहब हेराल्ड डोमर मॉडल। कौन सा था? हेराल्ड डोमर मॉडल पर थी। लेकिन प्रश्न पूछा जाता है इसका प्रारूप किसने, इस पर तो आधारित थी, लेकिन इसका प्रथम प्रारूप किसने बनाया था? पूछे पहली पंचवर्षीय योजना का जो पहला मॉडल था वो किसके द्वारा तैयार किया गया? तो के एन राज। क्या बोलोगे? के एन राज एक युवा अर्थशास्त्री थे देश के। और बच्चे इसमें अगर मैं बात करूं जो लक्ष्य रखा गया था, लक्ष्य रखा गया था इसमें 2.1 प्रतिशत की वृद्धि का, लेकिन प्राप्ति हमने ज़्यादा की की थी, प्राप्ति हमने की थी 3.6% की, ठीक है। उस समय भारत सरकार ने दो हज़ार अड़सठ करोड़ रुपए इसके लिए दिए थे, ठीक है। अच्छा, अगर मैं बात करूं पंचवर्षीय योजनाएं हमने किस देश से ली है ये बताओ, मैंने आपको बताया था 5 ईयर प्लान हमने किस देश से लिए, यूएसएसआर से। कभी भी पूछे सबसे पहले ये यूएसएसआर में 1928 में स्टालिन द्वारा बच्चे कार्यान्वित यानी एग्जीक्यूट किए गए थे। कब? 1928 में रूस में कार्यान्वित किए गए थे, ठीक है। आगे आएंगे।
भारत में किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत नीली क्रांति का आरंभ किया गया था? नीली क्रांति का आरंभ किस पंचवर्षीय योजना में हुआ था? क्या बोलेंगे? कौन सी पंचवर्षीय योजना थी? छठी, सातवीं, आठवीं। तो क्या बोलोगे जी? कभी भी पूछे नीली क्रांति, मुझे बताओ नीली क्रांति का संबंध किससे है, किस किस जीव से है? 1985 से 90 पर, और बच्चे कभी पूछे डब्लू मूलर मॉडल पर आधारित थी। कौन से मॉडल पर थी? डब्लू मूलर मॉडल पर आधारित, इस पर बेस्ड थी आपकी आठवीं पंचवर्षीय योजना। क्या बोलोगे? 1985 से 90। थम्स अप करके बताना पंचवर्षीय योजना में कब कब गैप रहे, याद है? बोलेंगे कब कब गैप रहे बताएंगे। 1951 से 56 तक कोई गैप नहीं जी। इसके बाद 1956 से 61 तक लगातार चली, नहीं चली, बिल्कुल चली जी। 1961 से 66 तक लगातार चली, हाँ जी चली। यहाँ गैप आ गए। फिर चलती है उन्नीस सौ उनहत्तर से एक एक वर्ष की आई, यहाँ पर क्या आई, एक एक वर्ष की योजनाएं आई। फिर उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर आई, फिर उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्यासी चलनी थी लेकिन अठहत्तर में एंड हो गई। यहाँ एक गैप रहा, अठहत्तर से अस्सी गैप रहा। फिर उन्नीस सौ अस्सी से पिचासी, कौन सी है आपका बच्चे? उन्नीस सौ अस्सी से पिचासी, क्या बोलोगे आपका? फिर आपका उन्नीस सौ पचासी से नब्बे आई, उन्नीस सौ पचासी से नब्बे आई, ठीक है। और फिर आई आपका, फिर यहाँ पर एक गैप रहा, फिर उन्नीस सौ क्या बोलेंगे उन्नीस सौ बानवे से सत्तानवे आई, उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर के दो हज़ार दो, दो हज़ार दो से लेकर के बच्चे सात तक, दो हज़ार सात तक, और सात से लेकर के फिर बारह तक, और बारह से चलनी थी दो हज़ार बारह से चलनी थी सत्रह तक। क्या चल पाई थी? ये बारहवीं थी। क्या ये चल पाई थी दोस्त? नहीं चल पाई थी, क्योंकि योजना आयोग को बच्चे डिसॉल्व कर दिया गया दो हज़ार पंद्रह में। थिंक टैंक आया। थिंक टैंक कौन है? नीति आयोग। कब आ गया था? दो हज़ार पंद्रह में। क्या बोलोगे? दो हज़ार पंद्रह में। कभी गलती मत करना। कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन और ऑक्सीजन के द्रव्यमान का अनुपात क्या होता है? द्रव्यमान का अनुपात दो गुने पर काउंट करते हैं भाई साहब। कैसे? कार्बन का परमाणु क्रमांक बताओ कितना होता है। मैंने कहा था याद रखो, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon. Carbon कितने पर होता है? छह पर। ऑक्सीजन कितने पर होता है आपका? नाइट्रोजन, फिर ऑक्सीजन आठ पर होता है। कार्बन डाइऑक्साइड का सूत्र क्या है? सी ओ टू, यानी सी का नंबर कितना होता है? छह, इसका गुणा दो करेंगे, छह दूनी बारह। अनुपात देखना है ऑक्सीजन से, ऑक्सीजन का कितना होता है? आठ, दो अणु पहले से ही है तो आठ दूनी सोलह पहले से हो गया भाई। अकेले सी का छः, उसमें गुणा दो करी, ऑक्सीजन का अकेले का आठ, दुगने दो अणु पहले से ही तो गुणा दो ये, और बच्चे द्रव्यमान ज्ञात करने के लिए गुणा दो, तो क्या बात करेंगे, ये तो क्या था O2 है, ये O2 है और ये सी है, गुणा दो गुणा दो करिए बस। क्या बोलोगे? बारह अनुपात आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस होगा, तो किससे काट ले? चार से काट देंगे, चार तिया बारह और चार अट्ठे बत्तीस होगा। तीन अनुपात आठ सही उत्तर आएगा। क्या बोलोगे? तीन अनुपात आठ एक सही उत्तर आ जाएगा। वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत क्या है?
आप बच्चे मौत का कुआं तुमने देखा होगा घूमते हुए, अंदर की तरफ एक बल लगता है अंदर की तरफ, जिसको हम क्या बोलते हैं आपका बच्चे सेंट्रीपेटल फोर्स बोलते हैं, अभिकेंद्रीय बल बोलते हैं। लेकिन एक बल बाहर की तरफ भी लगता है, जैसे आपका पानी का कपड़ा, पानी की जो ये बच्चे आपका वॉशिंग मशीन है, ये क्या करती है, कपड़े में क्या होता है, पानी होता है। पानी हमको क्या करना है, सुखाना है। तो पानी सूखेगा कब, जब पानी अंदर की तरफ चलेगा कपड़े में या पानी कपड़े से बाहर जाएगा। तो बाहर जाना चाहिए। तो कोई भी चीज़ अगर बाहर जाए तो वो अपकेंद्रण है। कोई भी चीज़ कहाँ जाए, कोई भी चीज़ बच्चे अगर अंदर की तरफ तो अभिकेंद्रीय बल, जैसे साइकिल सवार मोड़ पर मुड़ता है। लेकिन कोई चीज़ अगर बाहर की तरफ काम कर रही है तो वो क्या होगा, अपकेंद्र, अप बाहर की तरफ होगा, ठीक है। जैसे आपने दूध बिलोने की मशीन देखी है, जो मिल्क ब्लेंडर मशीन होती है, या डेयरी में पूछ ले, डेयरी डेयरी मशीन पर, डेयरी में डेयरी में जो दूध की मशीन होती है बच्चे, दूध से आप सब लोगों के घर में क्या निकलता होगा, दूध से मक्खन निकलता होगा। निकलता है? हाँ जी निकलता है। तो दूध में अंदर ही तो मक्खन है, कहाँ निकल जाता, बाहर की तरफ। तो बाहर की तरफ कोई चीज़ आ रही है तो क्या होगा, अपकेंद्रण बल लगेगा। दूध बिलोने की मशीन, या पूछे आपसे बच्चे क्या बोलेगा, दूध दोहने की मशीन, या बोले वॉशिंग मशीन, तो अपकेंद्रण होगा भाई साहब। क्या हो जाएगा जी, अपकेंद्रण बल हो जाएगा, ठीक है। कोई परेशानी, कोई दिक्कत, आगे आएंगे, आगे आएंगे। निम्न में से किसका निर्माण हमारे शरीर में नहीं होता है? कौन सा ऐसी चीज है जिसको हमारी बॉडी बना ही नहीं पाती है? विटामिन ए को बना पाएगा क्या शरीर? प्रोटीन को बनाता है शरीर? हाँ जी, इसका निर्माण शरीर में होता है। एंजाइम शरीर में होते हैं, फैट वसा शरीर में बनती है, लेकिन विटामिन ए शरीर में नहीं बनता। विटामिन बच्चे बाहर से हमको लेने पड़ते हैं, लेकिन शरीर में निर्माण होता है किसका? याद रख लेना, इसके अपवाद हैं, इसके अपवाद हैं विटामिन डी और के। विटामिन डी सूर्य की धूप के द्वारा हमारा शरीर बना सकता है, ऐसे ही विटामिन के को हमारा शरीर बना सकता है। अपवाद कौन कौन से हैं? डी के को छोड़कर, क्या बोलोगे? डी के को छोड़कर, छोड़कर शरीर अन्य कुछ नहीं बनाएगा, शरीर अन्य विटामिन नहीं बनाता। क्या बोलोगे? शरीर अन्य विटामिन्स नहीं बनाता है, अन्य विटामिन नहीं बनाता, ठीक है, कभी भी गलत नहीं करेंगे। एक्सेप्शन कौन कौन से? डी और की। ऐसे पूछता कौन सा विटामिन है जो शरीर में स्टोर नहीं होता, जो जल में घुलनशील है। जैसे भाई विटामिन सी है, वो जल में घुलनशील है कि नहीं है? हाँ जी है। तो वो पानी में घुल के किडनी के थ्रू, बच्चे टॉयलेट के थ्रू बाहर चला जाता है, बॉडी उसको स्टोर कर ही नहीं पाती है, नेवर, कभी स्टोर नहीं कर पाती, ठीक है, ऐसे वो बाहर निकल जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा टमाटर के लाल रंग के लिए उत्तरदायी है? टमाटर की महंगाई के लिए उत्तरदायी क्या है बताएंगे। तो टमाटर के लाल रंग को बताओ, ये साइंस का क्वेश्चन यही पूछा जाएगा।
महंगाई तुमसे नहीं पूछा जाएगा। क्या बोलेंगे जी? लाल रंग होता है बच्चे पिगमेंट की वजह से। किसी भी चीज़ का जो नेचुरल कलर है वो उसके एक पिगमेंट यानी वर्णक की वजह से होता है। किसकी वजह से होता है? ये वर्णक की वजह से कलर होते हैं। गाजर का रंग हुआ या कुछ भी हुआ, या बोलेंगे पिगमेंट है, पिगमेंट, ठीक है। जैसे अगर हम बात करें कैरोटीन की, तो गाजर का नारंगी रंग किसकी वजह से होता है? गाजर का नारंगी रंग, बिलायती गाजर देखी है तुमने? हैं? विदेशी विदेशी गाजर, बिलायती गाजर देखी है, तो उसका किसकी वजह से होता है? कैरोटीन की वजह से। एंथोसाइनिन है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, एनवीएस एग्जाम में पूछा गया था आपका बच्चे, लाल गोभी क्यों होती है? लाल गोभी का रंग होता है। आ, बैंगनी आलू, भैया बैंगनी आलू भी होता है, हाँ जी बैंगनी आलू होता है आपका, क्या बोलेंगे? बैंगनी आलू क्यों होता है? बैंगनी आलू का रंग बैंगनी हो गया। जैसे सिर्फ बैंगन की भी बात करें, सिर्फ बैंगन की भी बात करें, या काले अंगूर आपने देखे हों, अंगूर काले क्यों होते हैं? तो किसकी वजह से होते हैं? एंथोसाइनिन की वजह से होते हैं। किसकी? एंथोसाइनिन की वजह से। लाइकोपीन होगा भाई साहब आपका टमाटर के लाल रंग होने का कारण, लाइकोपीन, क्या बोलोगे? लाइकोपीन होगा। हल्दी पीली क्यों होती है जरा बताएं, हल्दी का पीला रंग किसकी वजह से होता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है जो लिखने जा रहा हूं। हल्दी का पीला रंग क्या बोलोगे? कुरकुमिन होता है जी, इसमें क्या होता है? कुरकुमिन की वजह से पीला रंग इसका होता है। मिर्च की चरपराहट क्यों होती है जी? मिर्च चरप बोलते ना, चटपटी लग रही है मिर्च, मिर्च की चरपराहट किसकी वजह से होती है? क्या बोलोगे? कैप्सेसिन की वजह से होती है जी, कैप्सेसिन की वजह से होती है। पपीता पीला क्यों होता है? पपीता का जो पीला रंग है ये किसकी वजह से होता है? कैरिकोजेथिन, क्या बोलोगे? कैरिकोजे, क्या बोलोगे? कैरी, सॉरी कैरिकोवे नहीं, कैरिकोजे, क्या बोलोगे? कैरिकोजेंथिन की वजह से ये होता है। खीरा कड़वा क्यों होता है? खीरा, खीरा कड़वा क्यों होता है? खीरे की कड़वाहट किसकी वजह से होती है? तो किसकी वजह से होती है? कुकुरबिटेशन की वजह से होती है। किसकी वजह से? कुकुरबिटेशन की वजह से होती है। लेकिन पूछे करेला कड़वा क्यों होता है? करेले की कड़वाहट का कारण क्या है? क्या बोलोगे? करेला कड़वा किसकी वजह से होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चे, ये मैमोर्डिकोसाइट की वजह से होता है। मैमोर्डिको, क्या बोलोगे? मैमोर्डिकोसाइट की वजह से करेला कड़वा होता है, करेला कड़वा होता है। आलू हरा हो जाता है जिसको कच्चा बोलते हैं, आलू का हरा रंग किसकी वजह से होता है? सोलेलिन की वजह से होता है। किसकी वजह से? सोलेलिन की वजह से होता है। ऐसे ही पूछते आंवला कैसा लगता है स्वाद में, ये बताओ, खट्टा या कड़वा? आंवला आप कहेंगे ना खट्टा ना कड़वा, इसीलिए आंवले को बोलते हैं उसका अलग टेस्ट, उसको बोलते हैं आंवले का कसैलापन किसकी वजह से होता है? टैनिन की वजह से होता है। किसकी वजह से? टैनिन की वजह से। हल्दी का पीला रंग बोले तो क्या बोलोगे जी? कुरकुमिन की वजह से। मिर्च चरपराहट कैप्सेसिन की वजह से।
और आपका पूछे पपीता पीला, तो पपीता पीला कैरी कोजिथिन की वजह से। आपसे पूछे खीरा कड़वा क्यों होगा, कुकुरबिटेशन की वजह से। करेला कड़वा मैमोडिरकोसाइट की वजह से होता है। आलू हरा सेलोलिन, आंवले का कसैलापन टैनिन की वजह से होता है। क्या बोलोगे, टैनिन की वजह से होता है। और लाल गोभी बैंगन, क्या पूछ रहा है बच्चा, जरा दिखाओ, दिखाएंगे एक बार। केले किससे पकाए जाते हैं जी? केले बर्फ से पकाए जाते हैं, और कैसे पकाए जाते हैं? चलो तुमको पकाएं क्या, तुमको पकाने हो ना और तुम्हारे घर केले ना पकते हो, तुम्हें लग रहा हो तुम बाजार से ले आए हो कच्चे केले और कच्चे खाने हैं, जो चावल का वो हो ना आपका चावल का कनस्तर, उसमें रख दो, ठीक है। और गैस पूछ ले तो या तो फिर मार्केट से एथिलीन गैस ले आओ, उससे पका लो। तीन तरीके हैं बस, बाकी कोई नहीं है। हाल ही में डीआरडीओ द्वारा अकादमी उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? ठीक है, बोलेंगे जी डीआरडीओ द्वारा, डीआरडीओ का स्थापना वर्ष भी बताना दोस्त, डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी, हेडक्वार्टर मैंने आपको बताया है, इसरो 1969 बंगलुरु, ऐसी डीआरडीओ 1958 नई दिल्ली, कभी गलती मत करो, एचएएल, ये सब पूछे जाते हैं। क्या बोलेंगे जी, आईआईटी हैदराबाद ने इसका इस्तेमाल किया है, आईआईटी हैदराबाद। ऐसे याद रख लेना, आईआईटी मद्रास, इसने क्या मशीन बनाई है, इसने मशीन बनाई है जो दूध में मिलावट का पता लगा देगी कि दूध में क्या मिलाया गया है, क्या मिलाया गया है, कितना मिलाया गया है। अब दूधियों की खैर नहीं है, बहुत बेच लिया मिलावट वाला दूध, ठीक है। अच्छा, मैंने आपसे बच्चे एक दिन होमवर्क दिया था, देश में वर्तमान में कुल आईआईटी कितने हैं, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी देश में वर्तमान में कितने हैं, जरा बताएं। हाल ही में भारतीय रेलवे ने किस देश को 20 ब्रॉडगेज इंजन सौंपे हैं? ब्रॉडगेज मतलब जो बच्चे 1.6 मीटर आपका चौड़ी पटरी पर चलने वाले इंजन होते हैं, ब्रॉडगेज पटरी की चौड़ाई है, ठीक है। तो क्या बोलेंगे किसको जी? बांग्लादेश को। किसको बेचे हैं? बांग्लादेश को बेचे हैं। और याद रख लेना, जो छठा भारतीय महासागर सम्मेलन हुआ है, छठा भारतीय महासागर सम्मेलन, ये कहाँ पर हुआ है दोस्त आपका, कहाँ पर हुआ है जी? हम कहेंगे भाई साहब ये ढाका, ढाका कहाँ है? बांग्लादेश में है। अच्छा याद रख लेना, भारत और बांग्लादेश के बीच में क्या हुआ है? भारत और बांग्लादेश के बीच, बांग्लादेश के बीच मैंने आपको बताया था भोलागंज में, भोलागंज में जगह तो नहीं बताई थी, भोलागंज में पहला बॉर्डर हाट लगेगा भारत बांग्लादेश सीमा पर, पहला क्या लगेगा? बॉर्डर हाट। मुझे बताएं भारत और बांग्लादेश के बीच कौन सी सीमा है? भारत बांग्लादेश के बीच की सीमा का क्या नाम है, जरा बताएंगे। बोला वही फटाफट से, क्या बोलेंगे, कौन सी सीमा रेखा है? जैसे भारत पाकिस्तान के बीच रेड क्लिफ है, भारत चाइना के बीच मैकमोहन है, तो क्या बोलेंगे भैया जी? रेड क्लिफ है, एकदम से ठीक, क्योंकि शुरुआत में ये बांग्लादेश भी क्या था, पूर्वी पाकिस्तान ही था, पूर्वी पाकिस्तान ही था, तो रेड क्लिफ ही होगी, ठीक है।
तीन बीघा कॉरिडोर भी जोड़ता है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने गोहत्या के खिलाफ ऑपरेशन कन्विक्शन शुरू किया है? ऑपरेशन कन्विक्शन मोस्ट इंपोर्टेंट बच्चे लॉन्च कर लो, शुरू किया है हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और इनमें से कोई नहीं। गो हत्या बच्चे आज हम लोग इतने स्वार्थी हो चुके हैं, हमको लगता है हम मनुष्यों की सारी पृथ्वी हमारी है और इस पृथ्वी पर पूरा का पूरा हक हमारा है, हम किसी और जीव को जीने तक नहीं दे रहे हैं। बंदर हमारे फल नहीं खा सकता, ऐसे समझो हम लोगों ने ऐसे बोल दिया बंदर सामान ले जाता है। हमारे हिसाब से हम आदमी सोच रहे कि बंदर खेती करने लग जाए अपनी, बंदर अपना ट्रैक्टर लेकर के आए। लोग बचाए पशुओं को अपने खेतों में नहीं जाने दे रहे हैं और उनको घर से भी छोड़ दे रहे हैं, ठीक है, घर से छोड़ दिया आवारा पशुओं को, फिर अपने खेत में लोगों ने तार लगा दिए, ऐसे तार लगा दिए कि कोई जानवर जाए तो वो कट फिट जाए सारा का सारा, एकदम से घायल हो जाए, ब्लेड वाले तार। उनको लग रहा है कि गाय और ये जितने भी आपका बच्चे बैल है या कोई भी पशुधन है वो अपनी खेती स्वयं करे, वो अपने ट्रैक्टर वैक्टर लेकर के आए, अपना खेत खरीदे। तुम सोचो आदमी की मतलब क्या हालत हो चुकी है और मनुष्य कितना स्वार्थी हो चुका है। तो ऐसे जीवों को बचाने के लिए ऐसे ही गौ हत्या, बच्चे गाय हमारी माता है, ठीक है, इतनी पूजनीय बनाई गई और उसकी भी हत्या होती है, उसके लिए यूपी सरकार ने शुरू किया है आपका ऑपरेशन कन्विक्शन। क्या बोलोगे? ऑपरेशन कन्विक्शन किसने शुरू किया है? उत्तर प्रदेश सरकार ने। साथ में क्या कहा है? बोले कोई अगर देशी गाय खरीदता है, देसी गाय की खरीद पर कितना अनुदान देगी सरकार? देसी गाय की खरीद पर चालीस हजार का अनुदान देगी, चालीस हजार का अनुदान देगी, चालीस हजार की हेल्प करेगी, ठीक है। पॉलिटेक्निक चलो अभियान कहाँ पर चलाया गया? ठीक है, पॉलिटेक्निक जो बच्चे एक विश्वसनीय कोर्स नहीं रहा उसकी बढ़ोतरी करने के लिए पॉलिटेक्निक चलो अभियान कहाँ पर चलाया गया है? तो कहाँ पर चलाया गया? यूपी में चलाया गया है। याद रख लेना। डिजिटल बच्चे, डिजिटल कुंभ संग्रहालय कहाँ पर बनेगा? डिजिटल कुंभ संग्रहालय ये आपका कुंभ की यादों के लिए, आदि गुरु शंकराचार्य की याद जो जर्नी थी उसको दिखाने के लिए याद रख लेना। और गरीबों को मुफ्त कानूनी सहायता, गरीबों को मुफ्त कानूनी सहायता मिल पाए, मुफ्त कानूनी सहायता, क्या बोलोगे? गरीबों को मुफ्त कानूनी सहायता के लिए बच्चे LADCS शुरू किया गया। LADCS का संबंध किससे है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है आपका पॉलिटी का भी आने वाले वर्षों में या आने वाले समय में। बोलेंगे LADCS का संबंध किससे है? मुफ्त कानूनी सहायता से। क्या है ये? बोलेंगे L फॉर लीगल एड बोल सहायता को बोलते हैं, एड फॉर क्या होता है? सहायता, ठीक है। डी फॉर डिफेंस यानी बचाव में डिफेंस, और बच्चे सी फॉर क्या होगा आपका? काउंसिल होगा, काउंसिल होगा।
सॉरी सी ओ यू, हाँ सही है, काउंसिल होगा और एस फोर सिस्टम होगा। क्या होगा? एस फोर सिस्टम होगा। L A D C S ये कहाँ पर शुरू हुआ है? यूपी में। क्या बोलोगे? ताकि लोगों को लीगल एक कानूनी सहायता दी जा सके, कानूनी सहायता दी जा सके। ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी, आगे आएंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में किसने रॉ हिटमैन नामक पुस्तक लिखी है? बहुत चर्चित किताब रही है, लिख के छाप लो, आपके पेपर में आएगी, सामने लिख लो दीवार पर, पेपर के बाद मुझसे मिल लेना। क्या बोलोगे जी? रॉ हिटमैन पुस्तक किसने लिखी है? अदिति अशोक, एस हुसैन जैदी, के के शैलजा। क्या बोलेंगे जी? एस हुसैन जैदी ने लिखी है। किसने लिखी है? एस हुसैन जैदी ने लिखी है। और स्मोक एंड एसेस बहुत चर्चित किताब रही बच्चे अपने अप्रैल 2023 की ही, स्मॉल एंड एसेस मैं खरीद कर भी लाया। क्या बोलोगे? अमिताभ घोष जी की किताब है। किसकी? अमिताभ घोष जी की किताब है, जिनकी किताब है द शैडो लाइन। बहुत पूछता है एसएससी, ठीक है। स्मोक एंड एसेस होगा। सिम्फनी टू जैज किसकी किताब है? क्या बोलोगे? सिम्फनी टू जैज किसकी किताब है? सिम्फनी टू जैज अभी चर्चित किताब रही अंकित खेमका की। किसकी? अंकित खेमका की बहुत चर्चित किताब रही, ठीक है। इंडियाज फाइनेंस मिनिस्टर अभी बहुत चर्चित किताब, इंडियाज फाइनेंस, क्या बोलोगे? इंडियाज फाइनेंस मिनिस्टर, भारत के वित्त मंत्रियों के लिए लिखी ए के भट्टाचार्य ने। क्या बोलोगे? ए के भट्टाचार्य ने लिखी है। अभी चर्चित किताब रही बच्चे मुंडकोपनिषद। क्या बोलोगे? मुंडकोपनिषद पुस्तक के लेखक कौन है? तो क्या बोलोगे? डॉक्टर करण सिंह है। कौन है? डॉक्टर करण सिंह है। कौन है जी? डॉक्टर करण सिंह है। कौन है? डॉक्टर करण सिंह है। और यहीं से आपका होमवर्क भी बनेगा, एक पुस्तक पूछूंगा मैं आप लोगों से, ठीक है, द योग सूत्र से। क्या बोलेंगे? द योग सूत्र से। उससे पहले मध्य प्रदेश के बारे में स्क्रीनशॉट लीजिए और जानिए भाई साहब, देखेंगे ध्यान से। कब गठन हुआ? राज्य पुनर्गठन अधिनियम हुआ बच्चे, उसमें आपका चौदह राज्य थे। क्या बोलोगे? चौदह राज्य थे और भाई साहब हमारे छह यूटी थे, उन्हीं में से एक है मध्य प्रदेश। हिंदी बोली जाती है, अन्य भाषाओं में उर्दू, संस्कृत। मालवी कहाँ की भाषा है या निमाड़ी कहाँ की भाषा है? तो हम बोलेंगे मध्य प्रदेश की है। कहाँ की है जी? मध्य प्रदेश की है, ठीक है। प्रशासन पहले मुख्यमंत्री रवि शंकर शुक्ल, मैं हमेशा मना करता हूं, लेकिन कभी भी पूछे आपसे मध्य प्रदेश के पूछे जाते हैं, बड़े सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। वर्तमान शिवराज सिंह चौहान, राज्यपाल मंगू भाई छगन भाई पटेल हैं। विधानसभा सीटें 230 हैं, अभी चुनाव होंगे, प्रश्न बनेंगे। लोकसभा सीट 29 हैं बच्चे। राज्यसभा सीटें कितनी हैं आपका? 11 हैं। क्या बोलोगे? राज्यसभा सीटें यहाँ पर 11 हैं।
नृत्य कौन कौन से होते हैं? यहाँ पर सेला होता है, सेला होता है, और एक आपका ज्वारा होता है, मटकी होता है। मैं इसके लिए ऐसे कहता हूँ, देखो एक मटकी खरीदनी थी और उस पर फूल पत्ती बनी हुई थी। एक मटकी पे क्या बनी हुई थी? फूल पत्ती बनी हुई थी। तो भैया मटकी के रेट ज़्यादा हो गए, तो वो सेल नहीं हो पा रही थी, सेल नहीं हो पा रही थी। क्या हो पा रही थी? सेल नहीं। खरीदार को इसलिए चाहिए क्योंकि उसको उसमें रखनी थी ज्वार। क्या रखनी थी? ज्वार। अब वो कह रहा है कि मुझे पचास रुपये में दे दो। दुकानदार कह रहा भाई साहब मैं तो सौ रुपये से कम में नहीं दूंगा। तो क्या बोला दुकानदार ने उससे कि तू यहाँ से भाग जा। क्या बोला? तू भाग जा। उसके साथ रिया, ऐसे सोच लो, वो कह रहा मटका उठाओ और भागो रिया, ठीक है। लेकिन बात नहीं हो पाई। एक डांस यहाँ का सेटम भी है, क्या बोलोगे? सेटम भी है। तो इन्होंने क्या बोला, यार एक काम करते ना तेरी ना मेरी, मध्य में बात कर लेते हैं पिछहत्तर में। तो मध्य प्रदेश के हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। भगोरिया, सेला, फूलपति, ज्वारा, मटकी, भगोरिया, याद रख लेना। फिर तो मटके वाले ने भी क्या दी? बधाई दी। क्या बोली? बधाई दी, बधाई दी। विल माँ, क्या बोलोगे? ऐसा मटका लाने की विल थी मेरी माँ की, वो पूरी हो गई। उसने भी बधाई दी। क्या बोलोगे? उसने भी बधाई दी, ठीक है, कोई दिक्कत। उत्सव कौन कौन से होते हैं? मालवा जगह ही एमपी में है, खजुराहो टेम्पल बच्चे, लोकरंग उत्सव बहुत इंपॉर्टेंट है मध्य प्रदेश का। भगोरिया बोला मैंने मध्य में, क्या बोलोगे? मटकी लेके भागोरिया। नागाजी महोत्सव, भारत भवन महोत्सव, नीरजा। देखो मटकी याद रखोगे, मटकी कहाँ का? मध्य में जी, कभी नहीं भूलेंगे मटकी को। तो, तो मटकी अगर याद है तो मटकी में क्या रहता? नीर यानी जल। नीर, नीर कहाँ पर रहता? मटकी में। तो नीरजा कहाँ का है? मध्य प्रदेश का है। घड़लिया, घड़े में क्या रहता है? घड़े में जल रहता है, ऐसे याद रख लो। कहाँ पर? मध्य में ही तो रहेगा जल भैया, मटके में मध्य में ही तो रहेगा जल, या बाहर रहेगा चिपक के? नहीं जी, ठीक है। लारू काज, हरीली और मंडई महोत्सव, क्या बोलेंगे? ये आपका मध्य प्रदेश के हैं। ओंकारेश्वर मंदिर, महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग, जो बच्चे भगवान शिव जी के बारह ज्योतिर्लिंग हैं उनमें से दो ज्योतिर्लिंग ये आपका कहाँ पर हैं? मध्य प्रदेश में है। दोनों बहुत पूछे जाते हैं, बहुत पूछे जाते हैं। योगिनी माता मंदिर, खजुराहो के मंदिर किसने बनाए थे? ये चंदेल शासकों ने बनाए थे। एसएससी का बहुत रिलेवेंट क्वेश्चन है बच्चे, खजुराहो टेम्पल्स का निर्माण किन्होंने कराया? चंदेल शासक। मेरे हिसाब से हर परीक्षा में पूछा जाता है, ठीक है। सांची स्तूप कहाँ पर है जो अशोक ने बनवाया? भेड़ा घाट कहाँ पर है? ये आपका धुआंधार जलप्रपात। भीमबेटका की गुफाएं कितने बच्चे बता पाएंगे? यूनेस्को में कब लिस्टेड हुई थी भीमबेटका की गुफाएं? बांधवगढ़, ठीक है, सतपुड़ा, कूनो जो अभी बहुत चर्चित रहा बच्चे टाइगर रिजर्व के लिए, यहाँ पर चीते लाए गए आपका, सॉरी टाइगर नहीं, मैं गलत बोल रहा हूँ, टाइगर तो बाघ को कहते हैं, चीता लाया गया, चीता को अंग्रेजी में चीता ही बोलते हैं। तो चीते कहाँ पर लाए गए? कूनो में लाए गए थे, ठीक है। पेंच, क्या बोलोगे? पेंच, ठीक है, पेच फंसा पड़ा, बात मध्य में ही है, सॉल्यूशन नहीं हो रहा, पेच फंसा पड़ा है, ठीक है, याद रख लेना। कान्हा, कान्हा, बांधव और माधव भगवान श्री कृष्ण जी के नाम है, क्या बोलेंगे? हम सब के मध्य हैं भगवान श्री कृष्ण जी। क्या बोलोगे? कान्हा, बांधव और माधव, ये कहाँ पर है बच्चे? ये आपका मध्य में, मध्य प्रदेश में है।
करंट अफेयर्स की बात करते हैं। मुख्यमंत्री सीखो और कमाओ योजना कल के प्रैक्टिस सेट में भी मैंने आपको दिया था, रिवीजन सेट में, याद है? हाँ जी। मुख्यमंत्री आवासीय भूमि अधिकार योजना, लाडली बहना योजना कहाँ पर चली? मध्य प्रदेश में। लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 कहाँ पर चली? मध्य प्रदेश में। मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना कहाँ की है भाई साहब? मध्य प्रदेश की है जी। कहाँ की? मध्य प्रदेश की। मध्य प्रदेश सरकार ने कक्षा 10 और 12 के स्कूली पाठ्यक्रम में विनायक दामोदर सावरकर पर एक अध्याय शामिल करने का निर्णय लिया है। वीडी सावरकर पर एक अध्याय अब शामिल होगा। अध्याय का शीर्षक होगा Veer Savarkar a life in freedom struggle. एक भारत की बच्चे स्वतंत्रता में उनका क्या योगदान है। ठीक है, बड़ी वीर सावरकर को लेकर के बहस रहती है, बीजेपी वर्सेज कांग्रेस, है ना, बीजेपी वर्सेस कांग्रेस। कांग्रेस वाले किस पक्ष में रहते हैं? गांधी जी के पक्ष के लोग हैं, ठीक है, वो गांधी जी को वरीयता देने वाले लोग हैं। लेकिन बीजेपी पक्ष किस में है? वीडी सावरकर जी को। तो इसको लेकर के कि भी बहुत सारा इतिहास छुपाया गया या किया गया, ठीक है, वो सत्य आप भी बता कर सकते हैं आराम से, आप पढ़े लिखे बच्चे हैं। मध्य प्रदेश में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने बालाघाट से गौरव यात्रा का शुभारंभ किया। इसका उद्देश्य है गोंड साम्राज्य की रानी दुर्गावती के बलिदान की कहानी को फैलाना। ठीक है, पूछा जाएगा बालाघाट में गौरव यात्रा अमित शाह जी ने की, वो किसकी याद में की, किसकी मेमोरी में की। ठीक है, क्या बोलोगे? मुख्यमंत्री तीर्थ योजना के तहत तीर्थ यात्रा के लिए सरकार द्वारा वित्त पोषित हवाई यात्रा, यानी कि वित्त पोषित हवाई यात्रा देने वाला तीर्थयात्रियों के लिए मध्य प्रदेश पहला राज्य बन गया है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल सतत विकास लक्ष्यों के स्थायीकरण को स्वीकार करने वाला भारत का पहला शहर बन गया है। किसको? जो सतत विकास लक्ष्य, यानी कि एक ग्रोथ में चलते हुए लक्ष्य जो लगातार बढ़ता रहा है, लगातार बढ़ता जा रहा है। ठीक है, कोई दिक्कत? आगे आएंगे। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश पर्यटन प्रोत्साहन योजना में भूटान, बांग्लादेश, नेपाल, मालदीव और श्रीलंका शामिल होंगे। मैंने बताया था ना कितने राज्य होंगे आपका? पांच राज्य। कौन कौन से पांच होंगे जो पर्य प्रोत्साहन योजना है? तो भूटान, बांग्लादेश, नेपाल, मालदीव और श्रीलंका शामिल होंगे। कल भी ये क्वेश्चन हमने किया, नहीं शायद उससे पिछले दिन किया था। ठीक है, केंद्रीय गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने 24 फरवरी 2023 को मध्य प्रदेश के सतना में, ठीक है, सबरी माता जन्म जयंती के, सबरी माता जानते हो ना जो भगवान श्री राम जी जिनके झूठे बेर खाए, के अवसर पर आयोजित कोल जनजाति महाकुंभ को संबोधित किया गया। मोस्ट इंपोर्टेंट है, कोल जनजाति महाकुंभ कहाँ पर हुआ? मध्य प्रदेश में हुआ। किस जगह पर? सतना एमपी में हुआ, सतना एमपी में। इंदौर नगर निगम ग्रीन ब्रांड लॉन्च करने वाला देश का देश का पहला नागरिक निकाय बन गया है। मध्य प्रदेश सरकार ने फरवरी 2023 में भोपाल जिले में स्थित इस्लाम नगर गांव का नाम बदलकर जगदीशपुर करने की घोषणा की है। मध्य प्रदेश के पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का आयोजन हुआ। ये बहुत पूछा जाएगा आपसे। पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहाँ हुए? एमपी में हुए।
अगर बात करें दिसंबर 2022 में महू इंदौर मध्य प्रदेश में देश का पहला इन्फेंट्री, इन्फेंट्री बोलते हैं पैदल सेना को, किसको? पैदल सेना यानी जनता के लिए खोला गया है। यह 1747 से 2020 तक के इन्फेंट्री कोर के इतिहास को प्रदर्शित करेगा, जिसमें मूर्तियों, भित्ति चित्रों, फोटो गैलरी, वीरता और वीर सैनिकों के बलिदान को, मतलब हमारे जो भी सैनिक अब तक बलिदान हुए हैं, ठीक है। यह देश में पहला और विश्व में दूसरा है। इससे पहले अमेरिका में ऐसा संग्रहालय बनाया गया था इन्फेंट्री के लिए, पैदल सेना के, उनके योगदान के लिए। अब ये भारत में बना है। क्या बोलेंगे? अब ये भारत में बना है। और आज का बच्चे आपका होमवर्क है, अभी 2023 की बहुत चर्चित बुक है, 2023 की बच्चे बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक है। और इस महत्वपूर्ण पुस्तक में बच्चे आपसे पूछा गया है द योग सूत्र पुस्तक किसने लिखी है। हर अच्छे बच्चे से जो सिलेक्शन की उम्मीद रखता है, खुद पर भरोसा रखता है कि वो सिलेक्शन एक दिन ले लेगा, ठीक है, वो याद कर लेगा आपका बच्चे। आ, कह रहे बच्चे क्या कह रहे निगम? नहीं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आगे आएंगे, बोलेंगे एक बार, कोई परेशानी। तो जो भी उम्मीद रखते हैं कि उनका सिलेक्शन होगा बच्चे, होमवर्क का आंसर जरूर दिया करो, आप प्रतिबद्ध हैं ये समझ लो, ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी। अब बोलो, बोलेंगे जी सर आप बीजेपी को सपोर्ट करते हो, मैं देश की सारी पार्टियों को सपोर्ट करता हूं जो देश हित का काम करें, जब जब करें तब तब। हम मुद्दे को सपोर्ट करते हैं दोस्त, हम कभी भी पार्टी को सपोर्ट नहीं करते। हम बात करते हैं कि जो सबसे सही काम जब करता हो उसका समर्थन है। कोई भी पार्टी जब कोई गलत काम करेगी तो प्रत्येक देश के नागरिक का ये व्यक्त होना चाहिए कि उसको विपक्ष में भी होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप किसी भी पार्टी के कोई एकदम से भक्त बन जाए, तो सही निर्णयों के साथ हमको होना चाहिए, गलत निर्णयों के खिलाफत भी हमको करनी चाहिए। इसी को जागता हुआ देश का नागरिक कहते हैं, ठीक है। तो तुम सुनो, मेरी शकलो सूरत से मत जान मुझको, सुनो, मेरी शकलो सूरत से मत जान मुझको, मेरे शेर से सिर्फ पहचान मुझको। किसी और से इश्क करने लगा है, किसी और से इश्क करने लगा है, तो किस हक से तू कहता है जान मुझको। तो अपना ख्याल रखो और आंसर करना ना भूलो, पढ़ते रहो अच्छे से, आगे बढ़ते रहो बच्चे। यही मेहनत है जिसके दम पर हम अपनी चीज़ों को बदल सकते हैं, और जो अभी स्थिति है उसको बदलने के लिए, अपने भविष्य को अच्छा करने के लिए हम हमेशा एक अच्छे छात्र की तरह मेहनत करते रहेंगे। बहुत सारा प्यार आप सबको, आप सबके फैमिली मेम्बर्स को नमस्ते, चरण स्पर्श। अपना ध्यान रखें बच्चे हमेशा, बहुत सारा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, जय माँ सरस्वती। Thank you.